नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Pathshala Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे से पेपर करके आए होंगे। जैसा कल पेपर था सेम उसी लेवल का पेपर आज का रहा है सुबह का। तो चलिए देखेंगे मैथ्स का जो सेशन रहा है हमारा, मैथ्स में वही सेशन है जो कल जहां से शुरू हो रहा था। 120 नंबर क्वेश्चन देखेंगे पहले मैथ्स का 120वां नंबर क्वेश्चन। देखिए लाभ हानि से आ रहा है ये 120 नंबर, नीचे करो इसको। देखिए ये लिखा है, सोहन ने दो बकरियों को समान मूल्य पर बेचा है। सोहन ने दो बकरियों को समान मूल्य पर बेचा है, दोनों का विक्रय मूल्य क्या रहा, बराबर रहा है। तो आप लोगों को अच्छे से कराया गया है कि जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य बराबर हो, जब दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य बराबर हो, एक को लाभ में बेचा गया है, दूसरी को उतना ही परसेंट हानि में बेचा गया, तो इस प्रकार के व्यापार में हमेशा हानि होती है। इस प्रकार के व्यापार में हमेशा हानि होती है। दोनों का कौन सा मूल्य समान है, समान मूल्य पर बेचा गया, विक्रय मूल्य बराबर है। एक पर हुआ है 10% लाभ, दूसरे पर हो रहा है 10% हानि, तो इनमें से क्या सही होगा? इस व्यापार में होगी 1% की हानि। ऑप्शन डी सही होगा यहाँ, 1% हानि। ये अच्छे से कराया गया था, हर क्लास के अंदर बताया था, पेपर में देखने को जरूर मिलेगा। हो सकता है अभी एक और पेपर बच रहा उसके अंदर दोनों का क्रय मूल्य बराबर आए और अगले पेपर में आंसर देखने को मिले ना लाभ और ना हानि। ये आंसर कब आता है, ना लाभ ना हानि, जब क्रय मूल्य बराबर होता। देखो यहाँ क्या लिखा था, सोहन ने दो बकरियों को समान मूल्य पर बेचा है, दोनों का विक्रय मूल्य बराबर है, दोनों का विक्रय मूल्य बराबर हो, एक वस्तु को लाभ में बेचा गया हो, दूसरी वस्तु को अगर हानि में बेचा गया हो, तो इस प्रकार के व्यापार में हमेशा हानि होती है। हाँ चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद 120 के बाद अगला क्वेश्चन होगा आपका 126 नंबर, 123 नंबर, सॉरी 123 नंबर, हाँ यही। ये परसेंटेज से एक बेसिक सवाल आया एक्स वाई और जेड के लिए। एक्स वाई और जेड का देखिएगा क्या लिखा है, एक्स की आय वाई से 10% ज्यादा है तथा वाई की आय जेड से 20% कम है। तीन लोग हैं यहाँ पर, एक्स वाई और जेड। देखिए क्या बोला गया, एक्स की जो आय है वाई से 10% क्या है, ज्यादा है, और वाई की जो आय है वो जेड से 20% कम है। वाई की जो आय है वो जेड से क्या है, 20% कम है। तो देखिएगा जेड को हमने 100 मान लिया, अगर इसकी आय 100 है तो इसकी आय 20% कम यानी 80 होगा, और एक्स का 10% ज्यादा, 80 का 10% होता है 8, यानी ये 8 ज्यादा 88 होगा। देखिए कट जाएगा सब, 4 से कट रहे हैं, ये 25 400 और ये 20 4 80 और ये 22 4 88, यानी रेशियो होगा 22 20 और 25। ऑप्शन डी आपका सही जवाब, 22 20 और 25। तो ये था परसेंटेज का क्वेश्चन।
सारे एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आपको नहीं कराया गया हो, हर सवाल आपको कराया गया, एज इट इज क्वेश्चन है आपके पेपर में। चलिएगा इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे आप लोग 126 नंबर, 126 नंबर देखिएगा। ये मेंसुरेशन का एक आसान सा क्वेश्चन 126 नंबर आयत से लिखा है, देखिएगा क्या लिखा है। एक आयताकार, एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल 300 वर्ग मीटर दे रखा है। एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल 300 वर्ग मीटर दे रखा है। आयत का क्षेत्रफल आप सब जानते होंगे, लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर दे रखा है कितना, 300। एल इंटू बी बराबर है 300 वर्ग मीटर, 300 मीटर स्क्वायर। और इसके विकर्ण की माप दे रखा है कितना, 25 मीटर। तो मैदान का परिमाप आपसे पूछा गया कितना होगा। परिमाप क्या होता है आयत का, 2 गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई। और विकर्ण क्या होता है, रूट ऑफ लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। तो विकर्ण कितना दे रखा है, 25 मीटर, रूट ऑफ लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर बराबर दे रखा है 25 मीटर। तो एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर बराबर आ जाएगा 625। कितना आ जाएगा, 625। आपसे पूछा गया परिमाप, परिमाप होता क्या है आयत का, 2 गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई, यानी एल प्लस बी का आंसर देखेंगे हम लोग। तो एल प्लस बी का होल स्क्वायर कर दो, तो ये क्या होता है, ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B, two A B. लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर कितना है, 625, और टू इंटू ए बी, तीन सौ का दुगना ये हो गया 600, यानी लंबाई प्लस चौड़ाई का होल स्क्वायर बराबर है आपका 1225, और स्क्वायर हटाएंगे तो रूट कर देंगे, रूट 1225 यानी ये 35, और 35 का दुगना आपका होगा 70। परिमाप होगा यहाँ आयताकार मैदान का 70 मीटर। बिल्कुल सही जवाब 70 मीटर यहां से आंसर रहेगा आयत का, इसका परिमाप होगा 70 मीटर। चलिए इसके बाद अगला सवाल है 129 नंबर, 129 और 130, दो सवाल और आगे आते हैं मैथ से। 129 एक साधारण ब्याज का आसान सा सवाल देखिएगा, 129 नंबर क्या लिखा है, 5 वर्ष का साधारण ब्याज मूलधन के 20% के बराबर है। 5 साल का साधारण ब्याज जो दे रखा है वो मूलधन के 20% के बराबर है, तो मूलधन के बराबर कब हो जाएगा ये पूछ रहा है। वह मूलधन के बराबर हो जाएगा कितने टाइम में मूलधन के बराबर साधारण ब्याज होगा। यानी अगर आप मूलधन 100 मानते हैं, प्रिंसिपल 100 है, तो आपने ब्याज कमाया है 20%, साधारण ब्याज कितना, 20 रुपए। 20 रुपए का ब्याज कमाने में अगर आपको 5 साल लगते हैं तो 100 रुपए का ब्याज कमाने में कितना वर्ष लगेगा, यही टाइम आपसे पूछ रहा है। साधारण ब्याज हमेशा बराबर रहता है। 20 रुपए का ब्याज अगर 5 साल में मिला है तो 20 का 5 गुना होता है 100, 5 का 5 गुना 25 साल लगेंगे। तो यहाँ आपका जवाब होगा 25 वर्ष, 25 साल के अंदर आप लोग मूलधन के बराबर ब्याज कमा लेंगे।
तो ये साधारण ब्याज का एक बेसिक और आसान सा सवाल था, जहां आपको मूलधन दे रखा है, जो भी आप मूलधन लेंगे उसका 20% ब्याज होगा, कितना भी मूलधन आप मान के बना सकते थे। चलिए इसके बाद आता है एक एवरेज का क्वेश्चन, आसान सा औसत का। देखिए 130 नंबर क्या लिखा है, एवरेज से 320 और 350 के मध्य आने वाली सम संख्याओं का औसत क्या होगा। 320 और 350 के बीच आने वाली सम संख्याओं का औसत। डीसी मीणा कह रहे हैं सर आज का पेपर अच्छा आया था। मैथ्स का तो वही लेवल है, जैसा कल हर सब्जेक्ट में से हर क्वेश्चन, हर टॉपिक में से एक क्वेश्चन बना, आज भी वही बना है मैथ्स में, तो कोई चेंज नहीं आया, वही हर टॉपिक से एक एक क्वेश्चन बनाया है। कल भी यही सेम था, आज भी यही सेम है। 320 से 350 के बीच सम संख्याओं का औसत, इवन नंबर की बात कर रहा है, बीच में आने वाले ना, मध्य की सब सम, सम संख्याएं। 320 और 350, 320 से आगे चलोगे आप 322 पहला नंबर होगा और लास्ट आएगा आपका 348। तो पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या, इन दोनों को जोड़ दो आप, 322 प्लस 348, 8 प्लस 2 10, 4 2 6 और 1 7 और 3 6, 670 का आधा कर दीजिए, 670 का आधा 335 आपका आंसर होगा यहाँ। सही जवाब ऑप्शन डी 335। सम संख्याओं का औसत निकालना था, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो। बीच का ले नंबर लेना है, 320 और 50 को नहीं लेना, बीच के नंबर लेना है। देखो यहाँ लिखा है मध्य की सम संख्या है, 320 और 350 के बीच में पहला आएगा 22, फिर 324, ऐसे नंबर चलते रहेंगे, अंतिम संख्या आएगी 348। तो पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो। तो यही था आज का मैथ्स का सेशन। चलिए आगे अब अगली क्लास, अगले सेक्शन के लिए आते हैं सर। चार सर आ रहे हैं आपके साथ ना।
हाँ जी नमस्कार। तो कैसा रहा आज का पेपर बताइए देखे। और आज के पेपर में कल्चर का लेवल, कल्चर का लेवल वैसे तीसरा पेपर है और तीनों में सेम जैसा ही रहा है, ठीक है। आज भी कल्चर का अपने पेपर में बड़ा बोलबाला रहा है, 20-22 क्वेश्चन कल्चर के पूछे गए, ठीक है। तो जो जो कला संस्कृति के प्रश्न पूछे गए हैं इन प्रश्नों पे अपने चर्चा करने वाले हैं। बहुत आसान आसान से प्रश्न पूछे गए हैं, पर कल्चर का वेटेज बड़ा गजब का रहा है तीनों ही पेपरों में। चलिए पहला प्रश्न है लोक देवताओं का सुमेलित करना है। गोगा जी महाराज, साधारण सा क्वेश्चन, गोगा जी महाराज का जन्म स्थान पूछा गया ददरेवा। बाबूजी महाराज की जन्मस्थली कोहू गांव नहीं है, कोड़ू गांव है, ये टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है यहाँ पे, पर जिसने भी पढ़ा है उसके गलत होगा नहीं। हड़बूजी, हड़बूजी का गांव भी बुंदेल है, ये भी गलत टाइप किया है अधीनस्थ बोर्ड ने, इस बार टाइप पर सारे ही गलत रखे हैं।
वीर फत्ताजी सांतू गांव जालोर, ठीक है। तो सुमेलित करना है लोक देवताओं वाला क्वेश्चन। इसके बाद में आप सुमेलित कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है प्रश्न संख्या बारह, ये आप सुमेलित कर लीजिएगा, जन्म स्थली पूछी गई है। प्रश्न संख्या बारह, अगला जो प्रश्न पूछा गया है ये संत संप्रदाय से रिलेटेड पूछा गया है, लगभग हर टॉपिक से प्रश्न पूछे गए हैं। चलिए, संत और संप्रदाय से रिलेटेड एक प्रश्न पूछा गया है, और जब भी अपने संत संप्रदाय पढ़ाता हूं तो मैं सबसे पहले यही संत पढ़ाता हूं, मेरे गांव के ही संत हैं, और जिन्होंने भी ये पढ़ा है तो उनको तो ये कभी गलत होगा ही नहीं। संत हरिदास जी हमारे घर से तीन किलोमीटर आगे कापड़ोद के एक महान संत हुए संत हरिदास जी, जिनकी मुख्य पीठ डीडवाना में। प्रश्न पूछा गया है कि संत हरिदास जी किस संप्रदाय के संस्थापक थे, तो आपको ध्यान रखना है निरंजनी संप्रदाय, जिसकी मुख्य पीठ डीडवाना में गाढ़ा धाम, हमारी पंचायत समिति जो है वहां पर इस संप्रदाय की मुख्य पीठ है गाढ़ा धाम डीडवाना। और इनकी जन्मस्थली कापड़ोद गांव जो है ये मेरे घर से ढाई किलोमीटर आगे इनकी जन्मस्थली है कापड़ोद। मेरी और कापड़ोद गांव की एक ही ग्राम पंचायती, एक ही सरपंच लगता है ये। तो सबसे पहले मैं जो संत संप्रदाय पढ़ाता हूँ तो सबसे पहले मैं मेरे वाले संत को पढ़ाता हूँ, ठीक है, हमारे वाले संत को पढ़ाता हूँ, संत हरिदास जी, जिनको कलयुग का वाल्मीकि कहते हैं। क्या कहते हैं? कलयुग का वाल्मीकि। चलिए, तो मैं लगा दूंगा बाद में। संत हरिदास जी जो निरंजनी संप्रदाय। अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर, प्रश्न संख्या चौदह निकालिए सर, क्वेश्चन संख्या चौदह मेलों में से पूछा गया और तीनों पेपरों में ये चंद्रभागा वाला मेला पूछा गया भाई, आपको ध्यान रखना। प्रश्न ये है, पशु मेला दिए हुए, थोड़ा सा ढंग से पढ़ना। पशु मेला, अगर पशु मेला शब्द नहीं पढ़ोगे तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। पशु मेला और उनसे रिलेटेड जिले पूछे गए, पूछा गया कि कौन सा एक सही नहीं है। चंद्रभागा पशु मेला कल के पेपर में भी पूछा गया था, कल झालरापाटन दिया हुआ था, आज जिला दिया हुआ है झालावाड़, ठीक है। गोगामेड़ी पशु मेला जो है अपने राजस्थान में सबसे लंबा पशु मेला लगता है, ये आपके हनुमानगढ़ में लगता है गोगा जी। यहाँ देखिए, अगर शिवरात्रि मेला होता तो सवाई माधोपुर हो जाता, पर पशु मेला है, महाशिवरात्रि पशु मेला करौली में लगता है। बस एक एक चीज यही तो पढ़नी रहती है अपने। शिवरात्रि देखी जाए तो शिवरात्रि मेला सवाई माधोपुर में लगता है, घुसमेश्वर महादेव मंदिर में, पर यहाँ पे शिवरात्रि पशु मेला पूछा गया तो शिवरात्रि पशु मेला सवाई माधोपुर में नहीं होगा। शिवरात्रि पशु मेला करौली में लगता है, महाशिवरात्रि पशु मेला अपने जानते हैं कि हरियाणवी नस्ल की गोवंश के लिए प्रसिद्ध है। बाबा रामदेव पशु मेला नागौर जिले में लगता है, तो बिल्कुल तीसरा ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, प्रश्न संख्या पंद्रह, नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर। ये साहित्य का प्रश्न पूछा गया, बड़ा गजब का प्रश्न पूछा गया है, इसको भी अगर आप ढंग से नहीं पढ़ोगे तो गलत करके आओगे। वेलिकिशन रुक्मणी की किताब, ये तो जिसने भी पढ़ा है उसको सबको पता है कि किसने लिखी, बीकानेर के पृथ्वीराज राठौड़ ने लिखी। पर प्रश्न ये है, वेलिकिशन रुक्मणी के रचयिता किस शासक के दरबारी कवि थे, ये भी ध्यान रखना है। आपने पढ़ते हैं कि अकबर ने पृथ्वीराज राठौड़ को अपने दरबारी कवियों में शामिल किया था और अकबर ने पृथ्वीराज राठौड़ को बाकायदा गागरोन की जागीर दी थी, ठीक है। तो गागरोन के वहीं रह करके बेली किशन रुक्मणी ग्रंथ लिखा पृथ्वीराज राठौड़ ने, जिसको अपने राजस्थानी साहित्य का पीथल कहते हैं। ये वही किताब है जिसको दुरसा आढ़ा ने पांचवां वेद और उन्नीसवां पुराण कहा है। तो वैली किशन रुक्मणी के रचयिता किस शासक के दरबारी कवि थे, ये पूछा गया, तो आपको ध्यान रखना इसका सही जवाब अकबर होगा। मतलब पृथ्वीराज राठौड़ के बारे में पूछा गया कि किसके दरबारी कवि थे। चलिए अगला क्वेश्चन, जब भी मैं कल्चर पढ़ाता हूं तो सबसे पहले शुरुआत करता हूं कि राजस्थान की माताएं अपने बेटे को पालने में एक संस्कार देती है कि इला न देनी आपनी हालरियो हुलराय। ये कई बार मेरे दोहे एग्जाम में आ जाते हैं, आप सोचिए, है ना। इला न देनी आपनी हालरियो हुलराय, पूत सिखावे पालने मरण बड़ाई माए। ये एक चारण कवि का दोहा है। सूर्यमल मिशन, जिनको अपने राजस्थान का राज्य कवि कहा जाता है, उनकी एक रचना है वीर सतसई, और उसी वीर सतसई का ये दोहा है, इला न देनी आपनी हालरियो हुलराय, पूत सिखावे पालने तो मरण बड़ाई माए। तो वीर सतसई का ये दोहा है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर, ये अपने स्थापत्य कला से रिलेटेड पूछा गया है और ये अच्छा क्वेश्चन है। आभानेरी दौसा वाली है ना, जहां चांद बावड़ी है, हर्षद माता का मंदिर है। प्रश्न ये पूछा गया कि आभानेरी तथा राजौरगढ़ के कलात्मक वैभव, यहाँ की जो स्थापत्य कला है ये किस काल से रिलेटेड है। तो अपने पढ़ते हैं कि आभानेरी जो है वहां पर हर्षद माता का मंदिर है जो वो गुजर प्रतिहार शैली का है, महामारू शैली का है। कौन सी शैली का है? महामारू शैली का है। और महामारू शैली अपने गुजर प्रतिहारों की देन है। तो महामारू शैली मतलब गुजर प्रतिहारों के काल की ये सारी स्थापत्य कला जो है वो वैभव में देन है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, जेल में अन्याय के खिलाफ भूख हड़ताल के कारण मारवाड़ लोक परिषद के किस नेता की मृत्यु उन्नीस जून उन्नीस सौ बयालीस को हुई? मेरे ही ग्राम पंचायत के एक महान स्वतंत्रता सेनानी बाल मुकुंद बिस्सा, मारवाड़ के एक महान स्वतंत्रता सेनानी बाल मुकुंद बिस्सा, जिनको राजस्थान का जतिन दास कहते हैं, जिन्होंने जेल में भूख हड़ताल की थी और भूख हड़ताल के कारण मौत हुई थी। तो बाल मुकुंद बिस्सा हमारे गांव के दो क्वेश्चन पूछ लिए गए भाई, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन एक थोड़ा सा नया देखने को मिला है, बाईस नंबर। कल जैसे ब्लू पोट्री में कृपाल सिंह शेखावत पूछा गया था, आज एक थोड़ा नया नाम दिया गया है। तो मेरे हिसाब से पूरी कल्चर के बाईस क्वेश्चनों में एक क्वेश्चन ये थोड़ा सा है जो एक अलग क्वेश्चन आता है, ठीक है। गोपाल सैनी के बारे में आप ध्यान रखना कि ये ब्लू पोट्री के सिद्ध हस्त कलाकार है। ब्लू पोट्री, प्रश्न ये पूछा गया कि गोपाल सैनी का संबंध राजस्थान की किस हस्तकला से रिलेटेड है, तो ब्लू पोट्री। कल कृपाल सिंह शेखावत पूछा गया था और आज आपको ध्यान रखना है गोपाल सैनी, तो ब्लू पोट्री से रिलेटेड है आपके गोपाल सैनी। प्रश्न संख्या पच्चीस, ये जनजातियों से रिलेटेड, जनजातियों की कल्चर से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25, ताड़ना, मोर बांदिया, खेवणु, ये ग्रासियों के विवाह के प्रकार हैं, ठीक है। ताड़ना, मोर बांदिया, ये सारे जो है पूछे गए हैं कि निम्न में से किस जनजाति में प्रचलित है, तो ये विवाह के अलग-अलग प्रकार है, विवाह के भी अलग-अलग प्रकार होते हैं। तो ताड़ना और मोर बांदिया आपको ध्यान रखना है, ग्रासियों के विवाह के प्रकार है। किन के विवाह के प्रकार है? ग्रासिया जनजाति के विवाह के प्रकार है। चलिए इसके बाद आभूषण से क्वेश्चन पूछा गया है, तो आभूषण वाला लास्ट दिन की मेरी क्लास थी, ठीक है। ओगणिया, अंगोटिया, सुरलिया, आभूषण, सुरलिया वैसे कल भी था, ठीक है। तो ओगणिया आपको ध्यान रखना है, अंगोटिया भील पुरुष कानों में पहनते हैं, ओगणिया आपको ध्यान रखना है कानों में पहना जाता है, सुरलिया कानों में पहना जाता है। पूछा गया कि कहाँ पहने जाते हैं, तो कानों में। ओगणिया, अंगोटिया, सुरलिया, है ना, ये सारे आभूषण जो है, रुक जा, ये सारे आभूषण कहाँ पहने जाते हैं? कान में पहने जाते हैं। कहाँ पहने जाते हैं? कान में पहने जाते हैं भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके 36, राजस्थान के नरसिंह के नाम से कौन जाने जाते हैं? संत संप्रदाय के दो क्वेश्चन आज के पेपर में पूछे गए हैं। एक तो अपने कल जैसे लालदास जी का पूछा गया था, आज पूछा गया राजस्थान में नरसिंह के नाम से कौन जाने जाते हैं, तो भक्त कवि दुर्लभ, भक्त कवि दुर्लभ। राजस्थान का नरसिंह किसे कहा जाता है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। चार ऑप्शन है, चरणदास जी, रामचरण जी, संत रजब जी या कवि दुर्लभ जी। तो भक्त कवि दुर्लभ जो है इनको राजस्थान का नरसिंह कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नरसिंह। इसके बाद लोक संगीत से रिलेटेड एक आसान सा क्वेश्चन है, निम्न में 38 नंबर क्वेश्चन निकालो सर, 38। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है लोक संगीत, निम्न में से कौन मांड गायन में सिद्ध हस्त नहीं है? वैसे बहुत आसान क्वेश्चन है, नाम से ही पता चल रहा है, गुलाबो अपने जानते हैं कि कालबेलिया की डांसर है, ठीक है। कालबेलिया को अंतरराष्ट्रीय स्तर पर लोकप्रियता दिलाई थी गुलाबो, तो नहीं है तो पहला ही ऑप्शन हो गया। बाकी अल्लाह जिलाबाई, बन्नो बेगम, है ना, गौरी बाई, ये सब अपने मांड गायिका, पश्चिमी राजस्थान की फोक सॉन्ग की गाने की जो केसरिया बालम वगैरह अपने गीत सुनते हैं, ठीक है, ये जो गीत गाने की एक शैली होती है ये मांड शैली होती है। जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर क्षेत्र की संगीत की शैली है, तो नहीं है तो गुलाबो नहीं, गुलाबो कालबेलिया की डांसर है भी, ठीक है। बाकी गौरी बाई, अल्लाह जिला बाई, बन्नो बेगम है, ये गुलाबो ए ऑप्शन गलत होगा इसमें, ठीक है। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है 50 नंबर, प्रश्न संख्या 50, प्रश्न संख्या 50। चलिए अगला क्वेश्चन है प्रश्न नंबर 50, लोक देवियों से रिलेटेड पूछा गया, कनफटे जोगी डमरू एवं सारंगी वाद्य यंत्रों के साथ में किस देवी के गीत गाते हैं? तो कनफटे जोगी आपको ध्यान रखना है, सारंगी वाद्य यंत्र के साथ में जीण माता, शेखावाटी क्षेत्र की, इस भाई ने सारे ही गलत किए हैं, ठीक है। जीण माता जो है, जीण माता का गीत अपने पढ़ते हैं कि सबसे लंबा गीत है, मीणा जनजाति की आराध्य देवी है, शेखावाटी क्षेत्र की दुर्गा माता के रूप में पूजी जाने वाली देवी है। जीण माता के गीत आपको ध्यान रखना है, कनफटे जोगी जो भर्तृहरि के अनुयायी होते हैं, ठीक है। चलिए कनफटे जोगी जो है वो जीण माता के गीत गाते हैं, सबसे लंबा गीत जो है वो जीण माता के गीत है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने 57, 57, ये अच्छा क्वेश्चन आज के पेपर का। दो तीन क्वेश्चन अच्छे पूछे गए, बाकी तो बहुत आसान क्वेश्चन पूछे गए। जिसने भी कल्चर सामान्य से सामान्य स्तर की पढ़ी है किसी से भी, उसके भी सही हो जाएंगे, ठीक है। बाड़ोली के शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया, ये एक अच्छा क्वेश्चन है। हूण शासक मिहिरकुल जो है, इस मिहिरकुल के द्वारा आपको ध्यान रखना है, इस बाड़ोली के शिव मंदिर का निर्माण करवाया गया था, हूण शासक मिहिरकुल, ठीक है। चलिए इसके बाद प्रश्न संख्या 62, 62, हमीर हट सिंह सुवन सदपुरुष वचन कदली फले एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। वो हमीर हट, हटी राजा हमीर जो है, इस हमीर हट पर आपको ध्यान रखना, हमीर हट पुस्तक लिखी है चंद्रशेखर ने। किसने लिखी है? चंद्रशेखर। बूंदी के राजा सुरजन हाड़ा के दरबारी कवि थे चंद्रशेखर, जिसने सुरजन चरित्र और दूसरी किताब लिखी थी हमीर हट। तो हमीर हट पूछा गया तो चंद्रशेखर, ऑप्शन सी जो होगा वो करेक्ट होगा। इसके बाद में 71, 71, 71 तो हिस्ट्री का है, रहने दो अपने, 71 रहने दो। इसके बाद 79, 79 नंबर, अगला क्वेश्चन है 79, 79 नंबर देखो सर, 79, जैसलमेर का गुंडा राज, जैसलमेर का गुंडा राज, आजादी के दीवाने, रघुनाथ सिंह का मुकदमा, ये सारे जो रचनाएं हैं वो जैसलमेर के महान स्वतंत्रता सेनानी सागरमल गोपा, जिसको अपने राजस्थान का वीर सावरकर कहते हैं, ये वही सागरमल गोपा है जिसने ये कहा था कि मैं जैसलमेर के राजा जवाहर सिंह भाटी की जय नहीं बोलूंगा, और पूरी रात जेल में टॉर्चर करने के बाद में ये अपने शरीर का त्याग करता है, मातृभूमि के लिए भारत माता की जय बोलते हुए एक तरह से अपना बलिदान देता है। तो सागरमल गोपा इसका सही जवाब होगा। इसके बाद 83 नंबर क्वेश्चन, 83 नंबर क्वेश्चन, 83 नंबर क्वेश्चन, ये आपके लोक कलाओं का मंदिर कहाँ है? कल पूछा गया था भारतीय लोक कला मंडल कहाँ है, और जब भी भारतीय लोक कला मंडल पढ़ाता हूँ कठपुतली नृत्य, तब ये स्पेशली मैंने नोट लगा करके लिखवाया। ये और बताया कि इस बार कंप्यूटर टीचर में ये प्रश्न पूछा गया था। तो लोक कलाओं का मंदिर उदयपुर में है। लोक कलाओं का मंदिर कहाँ पे है? उदयपुर में, आपको ध्यान रखना है भाई, ठीक है। लोक कलाओं का मंदिर है आपके उदयपुर में। 88 नंबर, मैंने सोचा 3 दिन हो गए कर्नल टोड का क्वेश्चन कैसे नहीं आया, तो आखिर आ ही गया है आपके कर्नल टोड। ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि ये आदमी नहीं पूछा जाए, है ना। कुंभा और कर्नल टोड किसी एग्जाम में नहीं पूछा जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो राजस्थान के इतिहास के जनक कर्नल टोड के अनुसार मीणाओं का मूल निवास स्थान निम्न में से कौन सा है? तो मीणा जनजाति की उत्पत्ति के बारे में कर्नल टोड ये कहता है कि आमेर से लेकर आगरा तक जो एक रेंज है काली खो पर्वत श्रृंखला की, ठीक है, उस काली खोह पर्वत श्रृंखला को मीणा जनजाति का कर्नल टोड ने मूल स्थान माना है। तो काली खोह, अच्छा इसमें ध्यान रखना है, दो मिलते जुलते नाम दिए, जल्दबाजी नहीं करनी है अपने। काली घाटी भी दिया हुआ है, काली खोह दिया हुआ, तो सही जवाब काली खोह पर्वत श्रृंखला जो आमेर से आगरा तक एक रेंज है पर्वत श्रृंखला की, इस काली खोह पर्वत श्रृंखला को मीणाओं का मूल स्थान कर्नल टोड ने माना है। तो 88 का बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा भाई। इसके बाद 90 नंबर क्वेश्चन, देखिए बहुत प्यारा क्वेश्चन है, है ना, थोड़ा सा घुमा करके दिया गया है। प्रश्न ये कि किस ग्रंथकार ने अपने ग्रंथों का नाम बीकानेर के महाराजा अनूप सिंह के नाम पर रखा। तो अब वैसे ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना। अपने जानते हैं कि अनूप सिंह के दरबार में बहुत प्रसिद्ध संगीतकार था भाव भट्ट, और उसने जितनी किताबें लिखी, अनूप संगीत रत्नाकर, अनूप संगीत विलास, सब राजा के नाम से लिख दिए। तेरा तुझको अर्पित है ना, क्या लागे मेरा, सारे राजा के नाम से लिखे। तो भाव भट्ट जो महान संगीतकार थे, उन्होंने अपनी सारी किताबों का टाइटल बीकानेर के राजा अनूप सिंह के नाम पर रखे हैं, ठीक है। तो अनूप सिंह का दरबारी कवि था भाव भट्ट, और भाव भट्ट ने अपने सारी पुस्तकों का नाम अपने राजा के नाम पर रखा है भाई, ठीक है। भाव भट्ट इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98, लोकनाट्यों का क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा गया है, कल भी पूछा गया था और स्पेशली ख्याल पूछे गए थे, आज भी वैसे लोकनाट्य चार पूछे गए हैं। आपके पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा लोकनाट्य सुमेलित नहीं है। नौटंकी भरतपुर धौलपुर की अपने पढ़ते हैं कि पूर्वी राजस्थान की नौटंकी बड़ी प्रसिद्ध है, है ना। तमाशा जयपुर का प्रसिद्ध है, बिल्कुल सही है। रम्मत बीकानेर जैसलमेर की प्रसिद्ध है। तुर्रा कलंगी ख्याल, जिसने कल का पेपर देखा है वो गलत नहीं करेगा। तुर्रा कलंगी ख्याल आपको ध्यान रखना है, कल ही मैंने बताया था चित्तौड़, कल भी पूछा गया था ये। तुर्रा कलंगी ख्याल कहाँ का प्रसिद्ध है? निम्बा हेड़ा और गोसुंडा का प्रसिद्ध है, चित्तौड़ का प्रसिद्ध है। तो डी ऑप्शन इसका गलत होगा, सुमेलित नहीं है, ये तीनों सुमेलित है, डी सुमेलित नहीं है। फिर 99 नंबर क्वेश्चन, मेवाड़ राजघराने के अंत्येष्टि स्थल का नाम क्या है? हर राजवंशों की छतरियां जो हुआ करती थी उनके भी अलग अलग नाम हुआ करते थे। अपने जानते हैं कि जयपुर के राजाओं का शमशान घाट गेटोर है, ठीक है। अपने जानते हैं कि बड़ा बाग जो है वो जैसलमेर का है। यहाँ पे फिर इसने टाइपिंग में गलत किया है, महासत्य नहीं है, महासतियों की छतरियां हैं। ये कहा क्या है? महासतियों की। इसलिए मैं कहता हूं कि जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो जहां टाइपिंग में मिस्टेक हो तो आप इंग्लिश वाला क्वेश्चन देखा करो, ठीक है। यहां आप देखोगे तो महासतियां, और कई बार इंग्लिश को जब हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं तो ये महासतियां भी है और महासत्य भी है, ठीक है। तो ये गलत हो जाता है कई बार, इसलिए जब भी आप पढ़ो ऐसे कल्चर में स्पेशली क्वेश्चन तो ये जरूर पढ़ लिया करो। काका की छतरी मारवाड़ के राठौड़ों का शमशान घाट है, ये महासत्य नहीं है, वैसे महासतियां है, तो पर बड़े देखना पड़ेगा इंग्लिश वाला, ठीक है। महासतियों की छतरियां आहड़ में है और महासतियों की छतरियां आपको ध्यान रखना है मेवाड़ के राजाओं का शमशान घाट है, जिसमें पहली छतरी अमर सिंह प्रथम की है। किसकी है? अमर सिंह प्रथम की। तो ए ऑप्शन इसका सही जवाब होगा भाई। 99 बस अपना इतना ही क्वेश्चन है कल्चर के। चलिए तो अब आपके साइंस वाले गुरुजी आ गए हैं, चलिए
सभी को नमस्कार। तो चलिए देखते हैं साइंस का सॉल्यूशन। एक बात जरूर कहूंगा, हर एग्जाम में साइंस का लेवल पहले भी अच्छा हुआ करता था, आज भी अच्छा है और आगे भी अच्छा होगा। टेन प्लस टू वाले संभल जाओ, अभी भी वक्त है, पढ़ाई करना शुरू कर दो, वरना भारी काम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि लेवल शानदार आते थे, हैं और हमेशा आते रहेंगे। तो चलिए करते हैं सॉल्यूशन। पढ़िए, 106 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण क्या है? अब देखो, मोमबत्ती का जलना, मोमबत्ती का जलना तो एक रासायनिक परिवर्तन हुआ। चांदी के बर्तनों का काला पड़ना केमिकल रिएक्शन हो जाती है, दूध से दही बनना, वापस दूध कभी बन नहीं पाएगा, लेकिन चीनी का पानी में घुलना, पानी चीनी का घोल, ये सब रेत मिट्टी इनका घोल जो होता है वो सब एक भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? Option is the correct answer. 107 number question पढ़िए, निम्न में से सत्य कथनों के समूह का चुनाव करो। 5 से 8% एसिटिक अम्ल के जलीय विलयन को क्या सिरका कहते हैं? देखो सिरका विनेगर बनता है कैसे है, एसिटिक अम्ल लेते हैं जिसको एथेनोइक अम्ल कहते हैं, C S three C double O H, C S three C double O H, इसका 5 से 8% वाटर सॉल्यूशन, एक्वा सॉल्यूशन बना लेते हैं तो वही सिरका कहलाता है। बिल्कुल सही जवाब है। वसा के जल अपघटन से ग्लिसरॉल और कार्बोलिक, अब देखो ये कार्बोक्सिलिक है, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है यहाँ पर एग्जाम के अंदर, कार्बोक्सिलिक है, कार्बोक्सिलिक है। जैसा कि अभी चारण सर आपको बता के गए कि कभी भी हिंदी में अगर मिसप्रिंट होती है तो इंग्लिश को सही माना जाता है। देखो इंग्लिश में सही लिखा हुआ है, कार्बोक्सिलिक लिखा हुआ है या कार्बोक्सिलिक लिखा हुआ है, पेपर के अंदर वो गलत है, कार्बोक्सिलिक होगा। तो वसा का जब जल अपघटन होगा, हमारे शरीर के अंदर भी फैट का जब डिकम्पोजिशन होता है, जलीय अपघटन एक्वा सॉल्यूशन इसका बनता है, तो फैटी एसिड बनता है। फैटी एसिड मतलब उच्च वसा अम्ल बनते हैं, वो भी क्या है, कार्बोक्सिलिक अम्ल है, और ग्लिसरॉल बनेगा ही बनेगा, ये भी सही जवाब है। टेफ्लॉन का उपयोग ब्लैक के रूप में किया जा सकता है क्या? टेफ्लॉन एक प्लास्टिक है, कभी भी घुलती नहीं है, तो ये गलत जवाब है। C O C L two washing powder का फॉर्मूला होता है क्या? नहीं, वॉशिंग पाउडर का फॉर्मूला तो N A two C O three ten of H two होता है, ये तो दे रखा है C O C L two, C O C L two तो ब्लीचिंग पाउडर होता है, तो ये गलत जवाब दे रखा है। एक और दो करेक्ट आंसर होगा, option C is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, साइंस का 108 नंबर का सवाल। देखिए ध्यान से पढ़िएगा, IT सूचना प्रौद्योगिकी का सवाल है, बहुत ही सिंपल सवाल है, लेकिन अगर आपने पढ़ा हो इसके बारे में तभी आप जवाब दे सकते हो। पहला ऑप्शन, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी को सूचना प्रौद्योगिकी का सबसेट माना जाता है। एक ऑप्शन इधर रखा है, किसी सॉफ्टवेयर के उपयोग के अधिकार को कॉपीराइट कहा जाता है। नहीं, कॉपीराइट नहीं कहते हैं, वो लाइसेंस कहलाता है। क्या कहलाता है? वो लाइसेंस कहलाता है। तो ये तो गलत हो गया। अब ऊपर वाला थोड़ा ढंग से पढ़ना है, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी को सूचना प्रौद्योगिकी का सबसेट माना जाता है, उल्टा लिखा हुआ है। देखो सूचना प्रौद्योगिकी सबसेट होती है किसकी? सूचना और संचार प्रौद्योगिकी की, जबकि यहाँ पर क्या कर दिया, आईसीटी को आईटी का सबसेट मान लिया। नहीं, आईटी सबसेट होती है आईसीटी की, तो ये उल्टा लिखा हुआ है, तो ये भी गलत लिखा हुआ है। ना तो एक सही होगा ना ही दो सही होगा। Option B is the correct answer. 109 number science का, निम्न में से कौन सा एक पशुओं में वायरल रोग है? देखो जॉन रोग जो होता है वो बैक्टीरियल होता है, एंथ्रेक्स भी बैक्टीरियल होता है। मिल्क फीवर कैल्शियम की कमी के कारण होता है। वायरल डिजीज नीली जिब्या, ब्लू टंग डिजीज एक वायरल डिजीज है। इस क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। 110 नंबर को पढ़िए, दूध प्रोटीन के पाचन के लिए दिए गए एंजाइमों से कौन सा जिम्मेदार है? तो देखो हमारे शरीर के अंदर आमाशय में तीन एंजाइम मिलते हैं, रेनिन मिलता है, पेप्सिन मिलता है, लाइपेज मिलता है। तो रेनिन जो होता है ना वो दूध को पचाता है, दूध के प्रोटीन का पाचन करके, जैसे रेनिन के अंदर कैसीन प्रोटीन होती है ना, तो कैसीन को बदलता है वो। तो दूध का पाचन, दूध के अंदर के प्रोटीन का पाचन किसके माध्यम से होगा? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? दूध प्रोटीन के पाचन के लिए रेनिन बना हुआ है, तो option B is the correct answer. चलिए सर 111 नंबर का सवाल, जिंक के साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया से क्या बनता है? जिंक दे रखा है, ये गया जिंक, सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है NaOH। जब दोनों की क्रिया होगी तो देखो क्या बनेगा, Na2ZnO2 बनता है और हाइड्रोजन गैस का निष्कासन होता है। किसका निष्कासन होता है? हाइड्रोजन गैस का। तो देखो यहाँ सोडियम बन रहा है, यहाँ पानी या हाइड्रोजन गैस बन रहा है और हाइड्रोक्साइड गैस, तो देखो वैसे ही एक ही ऑप्शन हो गया। और ऊपर से Na2ZnO2 को क्या बोलते हैं? सोडियम जिंकेट, क्योंकि ZnO2 क्या होता है? जिंकेट, और सोडियम जुड़ गया, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब option C is the correct answer, sodium zincate और हाइड्रोजन गैस। चलिए अगला क्वेश्चन, 200 मीटर लंबे तार, तांबे के तार का प्रतिरोध दे रखा है 21 ओम, यदि इसकी मोटाई व्यास दे रखा है 0.44 mm, तो इसका विशिष्ट प्रतिरोध। आ गया भाई सवाल विशिष्ट प्रतिरोध का, और ये तो मैथमेटिकल है सर, एक पेज जोड़ दो इसमें, इसका न्यूमेरिकल आपको करके बताता हूँ, जुड़ जाएगा, कल सर ने जोड़ा था। देखो इसका फॉर्मूला क्या होता है, आर बराबर होता है, आर बराबर होता है रो एल अपॉन ए, ये फॉर्मूला होता है। अब थोड़ा सा देखो इसमें समय लगेगा, तो यहाँ से रो निकालना है, रो क्या हो जाएगा आर ए बाई एल, ठीक है, आर। अब ए क्षेत्रफल है, क्या होता है इसका, pi R square upon L होता है। अब देखो आर कितना दे रखा है यहाँ पर, आर कितना दे रखा है सर, 21 ओम, 21 ओम दे रखा है। पाई का मान कितना हो जाएगा, 22/7 हो जाएगा। आर कितना दे रखा है, अब देखो डायमीटर दे रखी है, डायमीटर दे रखी है 0.44 mm, तो आर कितना हो जाएगा इसका आधा 0.22, और एम एम है तो टेन डेज टू माइनस थ्री क्या करना पड़ेगा, मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। आर आ गया, पाई आ गया, आर आ गया, एल कितना दे रखा है इसमें, शायद 200 मीटर दे रखा है, 200 मीटर, तो एल की वैल्यू दे रखी है 200 मीटर। इन सब वैल्यूज को आप यहाँ रख दो तो आपका आंसर आ जाएगा। आर कितना है देखो 21, पाई कितना होता है 22/7, आर स्क्वायर 0.22 into 0.22 into ten raise to minus three, two time करना पड़ेगा क्यों, क्योंकि स्क्वायर है, और अपॉन में क्या है इसका एल कितना है 200 मीटर एल है। जब इसको आप सब कंप्लीट सॉल्व करोगे ना तो इसका आंसर आएगा 1.59 into ten raise to minus eight ohm metre आएगा, ये इसका आंसर आएगा। अब इस ऑप्शन में देख लो 1.59 को राउंड फिगर में लूं तो कितना हो गया 1.6 हो गया, तो 1.6 into ten raise to minus एक ओम मीटर इसका आंसर होगा। अब देख लेते हैं इसका आंसर कहां दे रखा है।
ये देखो 1.59 किसके इक्वल हो जाएगा, इसने बोला है ना, तो इसका विशिष्ट प्रतिरोध आसपास लगभग पूछा है, तो 1.6 ten raise to minus eight ohm metre. इस क्वेश्चन का सही जवाब option A is the correct answer. चलिए 113 नंबर को आपको सूचित करना है, आपस में मिलान करना है, कर लेते हैं मिलान। इसमें क्या है, हाइड्रोजन बम का सिद्धांत क्या है, हाइड्रोजन बम का सिद्धांत क्या होता है, नाभिकीय संलयन होगा नाभिकीय विखंडन। तो हाइड्रोजन बम का कार्य जो होता है या सौर ऊर्जा जो होती है उस वो भी किस पर काम करती है, संलयन पर। तो यहाँ जवाब आ गया दो। परमाणु बम ऑब्वियस सी बात है विखंडन फिजन पर जाएगा, ऑप्शन वन। बंधन ऊर्जा किस पर जाती है, देखो बंधन ऊर्जा बाइंडिंग एनर्जी जो होती है वो मास डिफेक्ट को रिप्रेजेंट करती है, द्रव्यमान क्षति को, यहाँ जाएगा चार। और परमाणु भट्टी न्यूक्लियर भट्टी में क्या होता है, क्रांतिक द्रव्यमान क्रिटिकल मास काम आता है, यहाँ जाएगा तीन। तो दो एक चार तीन कहाँ है वो आप चेक कर लीजिए, दो एक तीन चार गलत, दो एक चार तीन, option D is the correct answer. इस भाई ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, दो एक चार तीन इसका सही जवाब होगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, एक सौ चौदह नंबर का सवाल। हाँ एक सौ चौदह, अभी रुक जाइए। प्रकाश संश्लेषी रूप से सक्रिय विकिरण का कितना प्रतिशत पौधों के द्वारा ग्रहण होता है? देखो सक्रिय विकिरण पीएआर की बात कर रहा है, फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन की बात कर रहा है। जब कंप्लीट सोलर एनर्जी की बात करता है तो कंप्लीट सोलर सोलर एनर्जी के अंतर्गत तो एक से दो परसेंट जाती है, लेकिन जब वो फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन पीएआर की बात करता है तो उसका सही जवाब जाता है दो से दस प्रतिशत। तो क्वेश्चन का सही जवाब option C is the correct answer, दो से दस प्रतिशत। और ये रहा आपका साइंस का एक सौ पंद्रह नंबर का सवाल, एपिस फ्लोरिया निम्न में से किससे संबंधित है? एपिस फ्लोरिया किसे कहते हैं? मधुमक्खी को कहते हैं, रेशम कीट को कहते हैं, दीमक को कहते हैं, लाख कीट को। तो देखो ये एक बौनी मधुमक्खी है, क्या है? स्मॉल या फिर ड्वार्फ हनी भी कहते हैं, ड्वार्फ हनी भी या फिर बौनी मधुमक्खी को एपिस फ्लोरिया नाम से जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन ए। तो भाइयों और बहनों ध्यान रखो, मामला गड़बड़ है। साइंस का लेवल मैं हमेशा कहता हूँ, पहले भी अच्छा आता था, आज भी अच्छा आता है, अभी भी सुधर जाओ। टेन प्लस टू का एग्जाम नेक्स्ट मंथ अगर होता है तो आपके पास अभी भी वक्त है, पढ़ना लिखना शुरू कर दो, साइंस को हल्के मत लेना। बहुत शानदार, जब ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिलते हैं तो मेरे दिल को बड़ी खुशी होती है। क्यों? क्योंकि ऐसे एग्जाम में केवल पढ़ने वाला बच्चा, मेहनती बच्चा ही निकल पाएगा। टप्पे तो बिल्कुल नहीं चलते और जो बिल्कुल नहीं पढ़ते उनका तो कुछ होना जाना वैसे भी नहीं है। धन्यवाद।
हाँ जी, तो प्रश्न संख्या एक से चालू हो जाता है अपना तो। तो प्रश्न संख्या एक निकालिए सर।
और प्रश्न संख्या अगर एक की बात करें तो पहला प्रश्न है कि राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की चयन समिति में से निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं होता। ये प्रश्न आपसे कल की एग्जाम में भी पूछा गया और आपको याद होगा, देखिए नियुक्ति करता है राज्यपाल, नियुक्ति करता है राज्यपाल और चयन समिति में चार सदस्य होते हैं। कितने होते हैं? चार सदस्य। कल की क्लास में भी मैंने आपको बताया था कि एक तो होता है मुख्यमंत्री, चयन समिति में एक होता है मुख्यमंत्री और ये इसका होता है अध्यक्ष। दूसरे होते हैं आपके विपक्ष के नेता, यानी जो विपक्षी पार्टी होती है उनके नेता होते हैं दूसरा। और तीसरा होता है इसमें विधानसभा का अध्यक्ष, विधानसभा का अध्यक्ष। और चौथा होता है इसमें गृह मंत्री। अब आपको यहां यह बताना है कि चयन समिति में कौन नहीं होता। तो देखिए विपक्ष का नेता चयन समिति में होता है, बात बिल्कुल सही है। मुख्यमंत्री होता है, बात बिल्कुल सही है। गृह मंत्री होता है, बात बिल्कुल सही है। राज्यपाल नहीं होता। कौन नहीं होता? राज्यपाल नहीं होता, क्योंकि राज्यपाल चयन समिति का सदस्य नहीं होता। राज्यपाल तो खुद ही क्या करता है, नियुक्ति करता है। यह आपको ध्यान रखना है। तो सही विकल्प इसका क्या होगा? सी होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, और प्रश्न संख्या तीन में आपसे पूछा गया है, एक करंट का प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश में वर्ष 2021-22 में भारत में सर्वाधिक निर्यात किए गए। देखिए भारत में निर्यात में चारों देश ही टॉप पर आते हैं, लेकिन इसमें पूछा गया है आपसे कि 2021-22 में तो भारत का निर्यात तो सबके साथ बढ़ा है, यहां पर जो सही विकल्प आपको मानना पड़ेगा वो यूएसए मानना पड़ेगा। क्या मानना पड़ेगा? यूएसए। देखिए विकल्प यूएई भी हो सकता है, संयुक्त राज्य अमीरात भी हो सकता है और यूएसए भी हो सकता है, लेकिन अगर दोनों एक साथ हो तो आपका सही विकल्प होगा यूएसए। क्या होगा? यूएसए। अगर ऑप्शन में यूएसए ना होता तब आप यूएई कर सकते थे। तो सही विकल्प होगा सी, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ भारत का सर्वाधिक निर्यात होता है 2021-22 में, यह आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या चार, प्रश्न संख्या चार और इसमें है मार्लो मिंटो सुधारों का उद्देश्य क्या था। अब देखिए मार्लो मिंटो सुधार आपका अधिनियम आया था 1909 के अंदर, भारत परिषद अधिनियम दो हजार उन्नीस सौ नौ, और इसके अंदर पहला विकल्प है उद्देश्य क्या था, तो शिक्षा को बढ़ावा देना, ये तो कोई इनका उद्देश्य था ही नहीं। दूसरा था प्रांतीय विधानसभा में दलितों के लिए आरक्षित सीटें, ये भी इसका उद्देश्य नहीं था। तीसरा है मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचक मंडल, हाँ ये इसका उद्देश्य था, मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचक मंडल, तो सही विकल्प होगा इसका सी। हालांकि केंद्रीय विधान परिषद में सदस्यों की संख्या में बढ़ोतरी तो ये नहीं था, इसका सही विकल्प आपको मानना पड़ेगा तो तीन, तो इसका आंसर होगा केवल तीन। कौन सा होगा? केवल तीन। तो यानी आपको डी इसका आंसर सही करना है। कौन सा? डी, केवल तीन। अगला प्रश्न आपके सामने, और अगला प्रश्न है आपके सामने प्रश्न संख्या सात, प्रश्न संख्या सात, हाँ जी, आ, थोड़ा सा नीचे लीजिएगा। जनवरी 2022 को केंद्र सरकार की पीएम वाणी योजना का शुभारंभ राजस्थान के किस जिले से किया गया? तो पीएम वाणी योजना का जो शुभारंभ किया गया वो राजस्थान के प्रतापगढ़ जिले से किया गया था। कहां से किया गया था? प्रतापगढ़ जिले से। तो सही विकल्प होगा ए। अगला है प्रश्न संख्या दस, और प्रश्न संख्या दस है आपके योजना आयोग को दिए गए संस्थान में से किसके द्वारा प्रतिस्थापित किया गया? इंग्लिश पढ़िए इसका, इंग्लिश क्या कह रहा है? Planning commission has been replaced by which of the given institution. तो देखिएगा, यानी ये कह रहा है कि भाई योजना स्थान, योजना आयोग के स्थान पर कौन सा नया यानी संस्था स्थापित की गई, तो वो की गई आपकी नीति आयोग एक जनवरी 2015 को। तो सही विकल्प होगा इसका एक जन, नीति आयोग, यानी विकल्प सी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न आपके सामने, और प्रश्न संख्या आपके सामने उन्नीस, आगे बढ़िएगा सर, प्रश्न संख्या उन्नीस, और प्रश्न संख्या उन्नीस में ये आपका करंट से संबंधित प्रश्न है, और इसके अंदर पूछा गया है कि अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस 2022 पर नारी शक्ति पुरस्कारों में से निम्नलिखित में से किसे सम्मानित किया गया? यानी यहां पर आपसे राजस्थान की महिला पूछा गया। देखिए, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा यानी उनतीस महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया, और उसमें राजस्थान की जो महिला थी वो थी आपकी बतूल बेगम, और बतूल बेगम एक मांड गायिका है, आप सभी जानते हो, गायन और भजन, लोक, लोक गायन और भजन से इनका संबंध है। तो सही विकल्प होगा इसका ए, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है सर, और अगला आपका जो प्रश्न आएगा वो है आपका प्रश्न संख्या तेईस। प्रश्न संख्या तेईस ये भी करंट का ही है, लेकिन हालांकि सर इसको ज्योग्राफी वाले सर इसको समझा देंगे। तो प्रश्न तेईस को आप रहने दिए, अट्ठाईसवां निकालिए, अट्ठाईसवां प्रश्न संख्या अट्ठाईस, और प्रश्न संख्या अट्ठाईस में है कि राजस्थान उच्च न्यायालय का उद्घाटन राज्य प्रमुख सवाई मानसिंह द्वारा किया गया। तो ये तो बहुत इजी प्रश्न है। तो सवाई मानसिंह द्वारा जो उच्च न्यायालय का उद्घाटन किया गया वो किया गया था आपके कब? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास, ये आपको याद रखना है, ठीक है भाई। तो अगला प्रश्न है आपके प्रश्न संख्या चौंतीस, प्रश्न संख्या चौंतीस, और प्रश्न संख्या चौंतीस में देखिएगा, और राजस्थान की खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड द्वारा खादी प्लाजा का निर्माण कहां किया जा रहा है? तो खादी प्लाजा का जो निर्माण किया जा रहा है वो आपके जोधपुर में किया जा रहा है। कहां किया जा रहा है? जोधपुर में किया जा रहा है। हाँ जी, सॉरी, हाँ जोधपुर यानी सी विकल्प होगा इसका, जोधपुर यानी सी विकल्प होगा, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपका प्रश्न संख्या पैंतीस, कौन सा है? प्रश्न संख्या पैंतीस, और इसके अंदर आपसे पूछा गया है कि राजस्थान में उत्सव भोज योजना संबंधित है। देखिए आपने सुना होगा कि जो हमारे भामाशाह है, दानवीर है, उनके द्वारा यह कहा गया वही सरकार के द्वारा कि जो आपके सवामणि होती है, गोठ होती है, और भी आपके कोई शादी का फंक्शन होता है, कोई और प्रोग्राम होता है, तो उसके तहत बच्चों को अच्छा खाना मिले, तो इसका जो, जो उत्सव भोजना का संबंध है वो मिड डे मील योजना से, यानी सरकारी स्कूलों के अंदर जो मिड डे मील योजना है उससे संबंधित है। तो सही विकल्प होगा इसका ए, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आएगा 41, प्रश्न संख्या 41, और प्रश्न संख्या 41 में है कि राजस्थान में राजस्व मंडल की स्थापना कब की गई? तो राजस्थान में राजस्व मंडल की स्थापना की गई थी 7 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास। क्या आंसर होगा भाई? 7 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास, यानी सही विकल्प होगा आपका डी। कौन सा होगा? डी। अगला प्रश्न है आपका 42वां, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। और यहां पर देखिए ये सारे जो प्रश्न है आपके नगर पालिका से संबंधित जो अनुच्छेद है, यानी हमारा जो 74वां संविधान संशोधन अधिनियम है उसमें नगर पालिका से संबंधित जो अनुच्छेद है वहां से पूछा गया है। और प्रश्न में पूछा गया कि गलत युग्म यानी कौन सा सुमिलित नहीं है। चार आपको आर्टिकल दिए हैं, इधर आपको प्रावधान दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा सुमिलित नहीं है। 243 जेड सी जिला योजना समिति का गठन, यही गलत हो गया। जिला योजना समिति का गठन तो आर्टिकल 243 जेड डी के अंदर है। किसके अंदर है? जेड डी के अंदर है। तो सी में क्या है? तो 243 जेड सी के अंदर यानी नगर पालिकाओं के प्रावधान कुछ क्षेत्रों पर लागू नहीं होंगे, इसका प्रावधान किया गया है। तो विकल्प एक ही क्या है? गलत है। तो यही इसका क्या होगा? आंसर होगा। बाकी और भी देख लो कि 243 जेडी में महानगर योजना समिति का गठन है, सही विकल्प है। 243 एस के अंदर वार्ड समितियों का गठन एवं संरचना, यह भी बात बिल्कुल सही है। 243 आर नगर पालिकाओं की संरचना का उल्लेख, तो यह भी बात बिल्कुल सही है। तो गलत विकल्प आपका जो होगा वो कौन सा होगा? ए होगा, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपका आता है प्रश्न संख्या 47, प्रश्न संख्या 47 यानी 47, और 47 के अंदर है कि सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल को जुलाई 2022 में यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया है। तो देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल की बात करें तो जुलाई 2022 में जिसे शामिल किया गया था वो था गुजरात का धोलावीरा, ये आपको ध्यान रखना है। सही विकल्प होगा ए, क्या होगा? ए होगा। बढ़िए आगे 48वां नंबर का प्रश्न, और ये आपसे पॉलिटी का प्रश्न है और बहुत ही शानदार प्रश्न है। और इसमें आपसे पूछा गया है कि देखिए राजस्थान के सभी मंत्री कैबिनेट मंत्री है, भाई गलत है। राजस्थान के अंदर कैबिनेट मंत्री भी है और राज्य मंत्री भी है। देखिए मैंने आपको कई बार पढ़ाया है कि मंत्री तीन प्रकार के होते हैं, एक होते हैं कैबिनेट मंत्री, एक होते हैं राज्य मंत्री और एक होते हैं उपमंत्री। अब यहां पूछा गया कि भाई राजस्थान में सभी मंत्री कैबिनेट है क्या? तो नहीं, राजस्थान में टोटल जितने भी मंत्री है यानी उनमें से दस जो मंत्री है वो राज्य मंत्री है। क्या है? राज्य मंत्री है। तो कैबिनेट तो सारे है ही नहीं, तो विकल्प ए तो ऑटोमेटिक क्या हो गया? गलत हो गया। अब पूछा है कि कैबिनेट में महत्वपूर्ण विभाग होते हैं, बिल्कुल बात सही है, जो कैबिनेट मंत्री होते हैं उन्हें विभाग के सबसे महत्वपूर्ण यानी विभाग दिए जाते हैं, तो ये बात बिल्कुल सही है। सरकार के सभी महत्वपूर्ण विभागों के मुखिया होते हैं। राजस्थान में मुख्यमंत्री सहित तीस मंत्री हो सकते हैं, तो बिल्कुल बात सही है। देखिएगा राजस्थान में विधानसभा की सीटें कितनी है? दो सौ। अब मंत्री परिषद में अधिकतम जो सदस्य संख्या होगी वो विधानसभा की कुल सदस्य संख्या का पंद्रह प्रतिशत होगी, तो दो सौ का पंद्रह निकालोगे तो ये निकल कर आएगा आपका तीस, यानी मुख्यमंत्री सहित कितने सदस्य हो सकते हैं? तीस। तो कथन दूसरा भी आपका सही है। तीसरा है राजस्थान सरकार में वर्तमान में कोई भी उपमंत्री नहीं है, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। आपको पता होना चाहिए कि देखिए मंत्री तीन प्रकार के होते हैं, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री। वर्तमान में हमारे यहाँ कैबिनेट मंत्री है और मुख्यमंत्री सहित अगर कैबिनेट मंत्रियों की बात करें तो टोटल बीस और दस है आपके राज्य मंत्री, तो टोटल हो गए तीस। उपमंत्री कोई नहीं है, तो यानी सही विकल्प, यानी आपसे यहां पूछा गया है कि भाई इसमें गलत विकल्प कौन सा है। अब गलत विकल्प इसका पहला ही है कि राजस्थान में सभी मंत्री कैबिनेट है, क्योंकि राजस्थान के अंदर राज्य मंत्री भी है और कैबिनेट मंत्री भी है, तो पहला विकल्प गलत होगा, सही आंसर ए होगा। अगला बढ़िएगा और प्रश्न संख्या चौवन। हाँ जी, प्रश्न संख्या चौवन, और इसमें पूछा गया कि पंचायती राज के किस स्तर पर एक साथिन का चयन महिला विकास कार्यक्रमों के लिए मानदेय महिला कार्यकर्ता के रूप में किया जाता है। तो किस स्तर पर किया जाता है? देखिए साथिन का जो चयन किया जाता है वो आपके ग्राम स्तर पर किया जाता है। कहां किया जाता है? ग्राम स्तर पर। तो सही विकल्प होगा आपका क्या? सी। क्या होगा? सी होगा। अगला प्रश्न है आपका सोलह, छप्पन, छप्पन, और राजस्थान की पहली जनजाति बालक हॉकी अकादमी कहां स्थापित की गई? ये तो बजट घोषणा थी, आप सभी को पता है, और ये की गई थी आपके कहां पर? उदयपुर में। कहां की गई थी? उदयपुर में। तो छप्पन का जो सही आंसर होगा वो होगा डी, यानी उदयपुर में पहली जनजाति बालक हॉकी अकादमी की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है आपका अट्ठावन, अट्ठावन, प्रश्न संख्या अट्ठावन, और यहां है कि 2025 विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप की मेजबानी निम्न में से कौन सा शहर करेगा? तो ये करेगा भैया टोक्यो, टोक्यो जापान, जहां पर अभी क्या हुए थे? ओलंपिक हुए थे, वही इसकी क्या करेगा? मेजबानी करेगा। तो सही विकल्प होगा आपका डी। अगला बढ़ाइए, और ये तो मैंने आपको अभी अभी हाल ही में करंट में कराई था परसों की क्लास में, उनसठ, ये उनसठ नंबर वाला। अगस्त 2022 तक भारत में कुल 75 रामसर स्थल है। बिल्कुल बात सही है, 75 रामसर स्थल है। इनमें सर्वाधिक रामसर स्थल किस राज्य में है? तो देखिए सर्वाधिक रामसर स्तर की बात करें तो यह तमिलनाडु राज्य में। कितने? तमिलनाडु राज्य में उन्नीस है। और दूसरे नंबर है आपका उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में 10 है। कितने हैं? 10। आपसे यहाँ पर सर्वाधिक जो रामसर स्थल है वो पूछे गए हैं, तो सर्वाधिक रामसर स्थल आपके कहां पर है? तमिलनाडु में। तो सही विकल्प होगा आपका डी। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या 60, ऊपर ले इसको थोड़ा, 60। और प्रश्न संख्या 60 में राजस्थान में मुख्यमंत्री राजनीर योजना किस वर्ष में घोषित की गई? तो राजस्थान के अंदर देखिएगा जो राजनीर योजना है इसकी शुरुआत की गई थी मार्च 2020 में। कब की गई थी? मार्च 2020 में। राजस्थान के अंदर अगर डेट भी आपको याद रखनी है तो 13 मार्च, 13 मार्च 2020 के अंदर राजस्थान नीर योजना का शुभारंभ किया गया। यानी शहरी क्षेत्रों में 15,000 लीटर पानी मुफ्त में जो सरकार की स्कीम थी वो राजनीर योजना चालू की गई थी। अगला है 61, और अगला 61 है भारत में राजकोषीय नीति किसके द्वारा तैयार की जाती है? तो बहुत इजी प्रश्न है, राजकोषीय जो नीति तैयार की जाती है वो वित्त मंत्रालय के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? वित्त मंत्रालय के द्वारा। तो प्रश्न संख्या इसका बी, इसका सही आंसर होगा 61 का बी। अगला है छियासठ, छियासठ और प्रश्न संख्या 66 की अगर हम बात करें तो देखिएगा 66 की अगर हम बात करें तो 66 के अंदर आपसे मानव गरीबी सूचकांक एचपीआई वंचन के समग्र सूचकांक के रूप में मापता है। एक बार एक चीज इंग्लिश पढ़िएगा, human poverty index HPI measure the depression as a composite index. हाँ, यानी इसने यहां पर यह पूछा है कि भाई जो हम मानव गरीबी सूचकांक जो मापते हैं तो उसके लिए पैमाना क्या है, कितने इसके अंदर पैमाने हैं। तो पैमाने की बात करें तो इसमें तीन पैमाने आते हैं, एक तो आपकी दीर्घायु, एक आपका ज्ञान और एक आपका जीवन स्तर। इन तीन के आधार पर यानी मानव गरीबी सूचकांक यानी एचपीआई का मापन किया जाता है। तो इसका सही विकल्प होगा आपका क्या, बी, यानी दीर्घायु, ज्ञान और जीवन स्तर, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है सड़सठ, सड़सठ मई 2022 में त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो त्रिपुरा के जो नए मुख्यमंत्री अभी हाल ही में बने हैं, ये बने थे आपके डॉक्टर माणिक साहा। कौन बने हैं? डॉक्टर माणिक साहा। ये इसका सही विकल्प होगा, ये आपको याद रखना है। अगला है 73, और 73 वाला तो इतना कि अभी आपको ऑप्शन में प्रश्न ही आपके था और उसमें आपसे पूछा गया था। देखिएगा बस थोड़ा सा चेंज किया है, रामसर की जगह उसने आर्द्र भूमि लिख दिया। देखिए देखिए कितना अच्छा प्रश्न है। अभी मैंने आपसे कहा था थोड़ा जो प्रश्न था पिछला वाला कि रामसर साइट, भाई रामसर साइट को आर्द्र भूमि या नम भूमि तो कहते हैं, वेटलैंड क्षेत्र कहते हैं। अब यहां पर वही पूछा है कि अगस्त 2022 की स्थिति के अनुसार भारत में कितनी घोषित आर्द्र भूमियां हैं, तो आंसर तो आपके प्रश्न में ही था। अभी जो आपका पहला वाला प्रश्न गया था जिसमें आपसे सर्वाधिक यानी रामसर साइट पूछी थी, मैंने कहा था तमिलनाडु में है, तो 75 है। क्या होगा? 75 होगा। बहुत ही प्रश्न है, यानी प्रश्न के अंदर ही आपको उत्तर मिल गया। देखिए अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था, तो इसका आंसर होगा 75, यानी 75 हमारे यहाँ क्या है, आर्द्र भूमियां है। इसके बाद अगला है 78, 78 और 78 की बात करें तो 78 के अंदर हाल ही में जारी वैश्विक भूख, भूख सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान रहा या भारत का कौन सा स्थान रहा? तो देखिए वैश्विक भूख सूचकांक 2022 में भारत का जो स्थान रहा है वो 107वां रहा है। कौन सा रहा है? 107वां, ये आपको ध्यान रखना है, यानी 107वां स्थान भारत का रहा है। अगला प्रश्न है, और अगला जो प्रश्न आपका आता है वो आता है इक्यासी, 81, और 81 जो आपका प्रश्न है और ये है बहुत ही अच्छा प्रश्न है। और युवा मामले और खेल मंत्रालय ने वर्ष 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार अंचिता शरत कमल को देने की घोषणा की गई। इनका संबंध किस खेल से है? तो भैया आपको पता है कि 4 बार कॉमनवेल्थ के अंदर ये गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं और इनका जो संबंध है वो आपके टेबल टेनिस से है। किससे है? टेबल टेनिस से है। तो सही इसका विकल्प क्या होगा? सी होगा। और इनको 2022 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जो खेलों में सबसे बड़ा पुरस्कार है। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या 87, 87 यानी 87 नंबर, और ये पॉलिटी का है। और 87 जो प्रश्न है वो आपका है कि निम्न निम्न में से कौन सा कथन सही है, ये आपसे पूछा गया है। निम्न में से कौन सा कथन सही है ये आपसे पूछा गया है। ये थोड़ा कट गया, हाँ अब आ गया। निम्न में से कौन सा कथन सही है? देखिए पहला है कि पेसा अधिनियम दिलीप सिंह भूरिया समिति की अनुशंसा पर बनाया गया। बिल्कुल बात सही है। उन्नीस सौ छियानवे के अंदर दिलीप सिंह भूरिया समिति के नेतृत्व में एक समिति का गठन किया गया, जिसकी अनुशंसा पर दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में पेसा अधिनियम बनाया गया। और पेसा अधिनियम का संबंध है आपके जनजातीय जो हमारे इलाके हैं, यानी जो पांचवी अनुसू-, अनुसूची में आने वाले जो क्षेत्र है उनसे पेसा यानी अधिनियम का संबंध है। तो पहला सही है, विकल्प पहला सही है। आपसे असत्य कथन पूछा है। दूसरा है पेसा अधिनियम अनुसूची 5 के 9 राज्यों में लागू होता है। भैया ये बात गलत है।
जो पेशा अधिनियम है वो है तो पांचवी अनुसूची के दस राज्यों में होता है। कितने में? दस राज्यों में, नौ राज्यों में नहीं है। कितने राज्यों में है? दस राज्यों में। कौन कौन से दस राज्य? तो आपका तेलंगाना हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, हिमाचल हो गया, इसके बाद राजस्थान हो गया, उड़ीसा हो गया, और इसके बाद आपका कर्नाटक हो गया और गुजरात हो गया। तो ये दस राज्य है जिनके अंदर आपका पेशा कानून लागू है। ये आपको ध्यान रखना है, नौ राज्यों में नहीं है। तो विकल्प बी इसका गलत हो गया और यही इसका आंसर होगा। हालांकि आगे आप पढ़ लीजिए और भी विकल्प है तो देखिए सी कह रहा है इस अधिनियम का एक उद्देश्य जनजातीय समुदायों की परंपरा एवं रीति रिवाजों की सुरक्षा एवं संरक्षण करना है। तो बिल्कुल बात सही है, ये बात बिल्कुल सही है। पंचायत अनुसूचित क्षेत्रों में विस्तार यानी पेशा अधिनियम 24 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को लागू हुआ, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। तो यानी यहां से आपसे असत्य कथन पूछा है तो असत्य कथन आपका बी होगा। क्या होगा? बी। पढ़िए 92, बानवे नंबर का प्रश्न आपका, ये मानवाधिकारों से संबंधित है। भैया मानवाधिकारों से संबंधित बहुत सारे प्रश्न आपके पूछे जा रहे हैं और आयोग से तो आपका कोई ना कोई प्रश्न तो आपका आ ही रहा है। अगला देखिए बानवे नंबर, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के ऐसे अध्यक्ष को चिन्हित कीजिए जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश भी रहे। देखिए सर्वोच्च न्यायालय में वो न्यायाधीश रहे, ऐसे आयोग के अध्यक्ष कौन से हैं? तो देखिए गोपाल कृष्ण व्यास ये उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीश नहीं थे। कांता कुमारी भटनागर ये राजस्थान की पहली महिला यानी न्यायाधीश थी, तो ये भी इसकी हालांकि इस आयोग की पहली अध्यक्ष भी थी, तो ये सुप्रीम कोर्ट में नहीं रही है। सैयद सगीर अहमद, ये बात बिल्कुल सही है, सैयद सगीर अहमद ये एससी यानी सर्वोच्च न्यायालय नहीं उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश भी रहे हैं, तो सही विकल्प होगा इसका बी। कौन सा होगा? बी, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है आपका और ये करंट का है और चौरानवे नंबर। अगला प्रश्न है 94 और 94 है कि वर्ष 2023 का जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन निम्न में से किस देश में प्रस्तावित है? तो अगले 2023 में होने वाला जो शिखर सम्मेलन है जी ट्वेंटी का वो भारत में होगा और नई दिल्ली में होगा, ये आपको याद रखना है। सही विकल्प होगा इसका सी। अगला है प्रश्न संख्या 96 और 96 है कि विधानसभा चुनाव में अस्पष्ट बहुमत नहीं होने के कारण राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया? तो ये लगाया गया था उन्नीस सौ सड़सठ में। आप सभी को पता है कि राजस्थान के अंदर पहली बार जो राष्ट्रपति शासन लगा था वो 13 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ को लगा, जो 26 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा और विधानसभा चुनावों में अस्पष्ट बहुमत नहीं होने के कारण ये लगाया गया था। अगला है प्रश्न संख्या 100 प्रश्न संख्या 100, और आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन राजस्थान से राज्यसभा चुनाव 2022 में निर्वाचित नहीं हुए? तो देखिएगा प्रमोद कुमार तिवारी ये निर्वाचित हुए थे, कांग्रेस के थे, ये बात बिल्कुल सही है। मुकुल वासनिक ये भी कांग्रेस के थे, चुनाव राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए थे। घनश्याम तिवारी ये बीजेपी से निर्वाचित हुए थे और सूरजवाला वो कांग्रेस से निर्वाचित हुए थे। हारे जो थे वो थे सुभाष चंद्रा, ये निर्दलीय उम्मीदवार थे, मीडिया मुगल के नाम से इन्हें जाना जाता है, आपने सुना होगा, और ये चुनाव हार गए थे। तो इसका सही विकल्प होगा आपका बी। तो इस प्रकार ये जो करंट और पॉलिटी के आपके जो प्रश्न थे वो कंप्लीट हुए। इजी प्रश्न थे सारे के सारे, कोई इतने हार्ड नहीं थे। एक दो प्रश्नों को छोड़ दिया जाए तो लगभग सभी प्रश्न सामान्य श्रेणी के प्रश्न थे। जो कल का पेपर थे दोनों, उसी के आधार पर ये आज का पेपर भी था। लेवल बराबर है, कोई ऐसा नहीं है कोई ज्यादा टफ है, यानी मीडियम साइज है और उसी आधार पर था जो कल के दोनों पेपर थे। तो इस प्रकार ये पॉलिटी और करंट से आपसे संबंधित प्रश्न हुए। अब नेक्स्ट आपको रीजनिंग या ज्योग्राफी से संबंधित जो आपके प्रश्न आए उन पर आपसे चर्चा की जाएगी। तो आप सभी का शुक्रिया, बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं। चलिएगा।
हाँ भाई राम राम। पेपर कैसा हुआ? अपने जो रीजनिंग के क्वेश्चन है वो स्टार्टिंग है 116 से, 116 से स्टार्ट है भाई। 116 निकाल लिया आप लोग। बताइए, इतनी देर में चर्चा कर लेते हैं। तो आपका मौसम कैसा बना, कैसा रहा पेपर? ठीक है, पेपर सारे इजी आ रहे हैं, आपको खुद को ही पता है। और वास्तविक तौर से देखा जाए तो लेवल का भी पेपर है और इजी पेपर भी है, बहुत अच्छा पेपर है। और ऐसा ही प्री का पेपर ऐसा ही होना चाहिए। ठीक है, चलेगा, बताइएगा। 116। देखो भाई साहब, मैथमेटिकल ऑपरेशंस का यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया है आपके सामने क्या पूछा है, प्लस का मतलब क्या है? प्लस का मतलब आपके सामने है गुणा। ये लो, प्लस का मतलब गुणा और भाग का मतलब प्लस और गुणा का मतलब क्या दे रखा है, माइनस। और आगे देखो क्या दिया है, माइनस का अर्थ क्या दे दिया, भाग। समीकरण उठाइए यहाँ से, समीकरण क्या दे रखा है, एक सौ चौबीस भाग बत्तीस माइनस आठ प्लस दो गुणा ग्यारह। पहले जो सिंबल्स आपके जो चेंज है, सिंबल चेंज कीजिए आप लोगों का। सबसे पहले भाग का देखो, आपके सामने भाग का कहां गया, भाग का क्या दे रखा है, प्लस दे रखा है। तो 124 प्लस 32 माइनस का मतलब देखो आपके सामने क्या दे रखा है, भाग दे रखा है, भाग कितना कर दो 8, प्लस का मतलब देखिए मल्टीप्लाई दो कर दो और मल्टीप्लाई का मतलब माइनस क्या कर दो ग्यारह। सबसे पहले भाग हल होता है मैथमेटिकल ऑपरेशंस में, 124 प्लस आठ सौ बत्तीस आ गया, गुणा दो कर दो, माइनस कितना कर दो ग्यारह। यहां देखिएगा 124 प्लस चार दूनी कितना हो चुका है आठ, माइनस कितना हो चुका है ग्यारह, एक सौ चौबीस और आठ कितना हो चुका है आपके सामने आठ चार बारह, एक सौ बत्तीस हो गया, माइनस कितना कर दो ग्यारह कर दो, कितना बचा भैया एक यहाँ से बचा और दो यहाँ से एक सौ इक्कीस। तो एक सौ इक्कीस वाला कौन सा ऑप्शन है भैया, ऑप्शन डी है आपके सामने। तो राइट आंसर यहाँ पर कितना जाएगा एक सौ इक्कीस। एक सौ इक्कीस यदि आप करके आए हो तो ये आपका क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट राइट है, नहीं करके आए हो तो कोई बात नहीं है भैया। देखेगा क्या सीरीज पूछी है यहाँ पर, सीरीज वास्तव में देखो कल शाम वाली सीरीज थोड़ी सी क्या थी, हल्की थी डायरेक्ट, और आज वाली सीरीज भी अच्छी है, और कल जो मॉर्निंग वाला पेपर हुआ था उसमें भी सीरीज बहुत अच्छी आई थी। यहाँ देखो क्या दिया है आपके सामने, दो है, बारह, छत्तीस है, अस्सी है, एक सौ पचास। यहाँ देखो दिमाग बच्चे का नहीं लगता और दिमाग लगाने के लिए क्या करना पड़ता है, ये दो दिया है आपके सामने, एक का स्क्वायर किया प्लस एक का क्या किया है क्यूब किया, तो एक प्लस एक कितना हो चुका है भैया दो हो गया। यहाँ देखो बारह का दो का स्क्वायर किया है प्लस दो का क्यूब किया, दो का स्क्वायर चार है और दो का क्यूब कितना आठ, आठ चार कितना हो गया बारह। ठीक है, आगे हम लोग बढ़ेंगे, छत्तीस पे करेंगे तो तीन का स्क्वायर नौ है और तीन का क्यूब आपके सामने कितना है सत्ताईस, सत्ताईस प्लस नौ कितना हो चुका है छत्तीस। अस्सी पे हम लोग चर्चा करेंगे तो चार का स्क्वायर प्लस चार का क्यूब है और यहाँ पर पांच का स्क्वायर पच्चीस है प्लस पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस है, और अब बचा क्या आपके सामने छह का स्क्वायर प्लस छह का क्या कर दो क्यूब, छह का स्क्वायर कितना छत्तीस प्लस छह का क्यूब कितना दो सौ सोलह, तो कितना हो चुका है भैया छह छह बारह हो चुका है, तीन एक चार एक पांच हो चुका है, दो सौ बावन। दो सौ बावन जहां पर भी ऑप्शन में हो लपेट दो ना यार, कौन से ऑप्शन में ए ऑप्शन, बिल्कुल। क्या कह रहे हैं सतीश कुमार मीणा जी, क्या डिलीट कर रहे हो? चलेगा। अगला कौन सा अपना, हाँ एक सौ अठारह नंबर का क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर एक सौ अठारह में देखो क्या लिखा है, तीन पर सी आता है, ई पर पांच आता है, जी सात पर, तीन पांच सात बढ़ रहा है। यहाँ पर देखो कोड टी सी आर बीस है, उन्नीस है और कितना अठारह, ये कम हो रहा है और ये क्या हो रहा है प्लस हो रहा है, यही तो बात हो रही है। यहाँ पर भी देखो आपके सामने छह आठ और कितना है दस है और सत्रह है सोलह है और कितना है पंद्रह, बढ़ रहा है कम हो रहा है। यहाँ देखिएगा आई नौ के ग्यारह एम तेरह, दो दो का अंतर बढ़ रहा है। अब ऑप्शन पे चलिएगा, घट रहा है वहां से चलिएगा, यहां से देखो चौदह पंद्रह कैंसिल कर दो ना यार। यहाँ देखो कितना दे रखा है तेरह है और बारह है और चौदह, फिर बढ़ गया, कैंसिल कर दो ना यार। यहाँ पर देखो चौदह पंद्रह कैंसिल कर दो, बचा कौन सा ऑप्शन है भैया डी ऑप्शन। डी में क्या है चौदह तेरह बारह, क्या सेम कंडीशन की पालना हो रही है क्या? तो राइट आंसर यहां से क्या जाएगा, राइट आंसर आपके सामने जाएगा जो ऑप्शन डी दे रखा है एन एम एल। तो क्लियर आंसर आपके सामने क्या आएगा एन एम एल। चलेगा। अगला क्वेश्चन आपका ये जो डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का है, हाँ दूरी वाला एक सौ उन्नीस का चलेगा। एक एक क्या दे रखा है दस मीटर पूर्व की ओर चलता है। ये लो भैया आपका जो ए है वो मौसम बना रहा है, दस मीटर कहां बना रहा है पूर्व की ओर, ठीक है भैया। फिर वह दस मीटर कहां जाता है दाईं ओर, दस मीटर कहां जाता है दाईं ओर। ये लो भैया दस मीटर कहां जा रहा है दाईं ओर।
आगे देखिएगा, फिर हर बार अपनी बाईं ओर, ध्यान दीजिए, हर बार अपनी बाईं ओर, यहाँ नाम क्या दे दिया, क्रमशः है, तीन बार बाएं घुमाना है। पहली बार जब हम लोग बाएं घुमाएंगे तो ये देखिएगा कितना मीटर इसका बायां, ये लो कितना मीटर है, पांच मीटर। फिर बाईं ओर घुमाएंगे, इसका मतलब कितना मीटर है भैया, पंद्रह मीटर है। फिर बाईं ओर घुमाएंगे, इसका मतलब कितना मीटर है, पांच, पंद्रह मीटर है। अब देखो पूछा क्या है, वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर है। अरे पूछा क्या है, यहां से लेकर यहां तक, सिर्फ हलवा क्वेश्चन पूछा है। देखिएगा ये पांच और ये दस, पंद्रह इक्वल हो गई। यहां से लेकर यहां तक कितनी कर दो दस, और यहां से लेकर यहां तक कितनी कर दो पांच, ये पांच तो ये भी कितना आएगा पांच मीटर। तो राइट आंसर आपके सामने कौन सा मीटर आएगा, पांच मीटर। ऑप्शन कौन सा जाएगा, सी जाएगा। ठीक है, तो राइट आंसर पांच मीटर। चलेगा अगले क्वेश्चन में। अगला 120 आपका मैथ का क्वेश्चन था जो सोल्व हो चुका है पहले से, और इसके बाद के अंदर हाँ 121 का क्वेश्चन रीजनिंग का चलेगा। अगली बार यहां पर अपने पास क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए बी सी डी ई और एफ एक पंक्ति में बैठे हुए, ठीक है, ई और एफ केंद्र के मध्य बैठे हुए, तो कितने लोग हैं भैया, छह लोग हैं, एक दो तीन चार पांच और छह। ई और एफ केंद्र के मध्य, इसका मतलब ये लो ई और ये लो कौन लो, एफ लो। ए और बी कहां बैठे हैं, छोरों पर, अब ये नहीं पता ए इधर बैठा है या बी इधर बैठा है। अगली लाइन पढ़ो, ए के बाईं ओर कौन बैठा है, सी बैठा है, काम हो गया। ए के बाईं ओर, इसका मतलब दाएं से बाएं कौन बैठा है, सी, इसका मतलब बैठा कौन है यहां पर, बी, बच कौन गया, डी, तो ये लो डी। आपके सामने पूछा क्या है, बी के दाईं ओर कौन है, तो बी के दाईं ओर देखिएगा कौन बैठा है, डी। राइट आंसर यहां से कौन सा ऑप्शन जाएगा, डी आंसर, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कौन सा ऑप्शन जाएगा, डी आंसर। चलिएगा अगला 122 का निकालेगा आर्ग्यूमेंट का। देखो कितना शानदार क्वेश्चन आया है आर्ग्यूमेंट का, चलेगा यहां यही है। यहां देखो क्या दिया है, ये तो आपका स्टेटमेंट दिया है, आर्ग्यूमेंट दिया, क्या दे रखा है स्टेटमेंट, क्या लोगों द्वारा आयकर को टाल देना चाहिए। जो आप इनकम टैक्स चुकाते हैं आपको पता है क्या उनके लिए कह रहा है कि टाल देना चाहिए। देखते हैं भैया क्या मौसम बनेगा इसमें। हाँ कर अत्यधिक उच्च है, अरे भैया कर अत्यधिक उच्च कहाँ है, तो इसलिए इस पे तो आपको सोचना ही नहीं है, डायरेक्ट क्या कर दो आप लोग, गलत कर दो। दूसरा देखो, नहीं यह कल्याण कार्यक्रमों को बाधित करेगा, ये बात आपकी क्या है भैया, सही है, यह कल्याण कार्यक्रमों को क्या करेगा, बाधित करेगा। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन कौन सा जाएगा, आर्ग्यूमेंट सेकंड। जिन्होंने भी यहां पर आर्ग्यूमेंट सेकंड बनाया है बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आंसर सही दिया है। चलेगा अगले क्वेश्चन पे मौसम बनाते हैं, और कितने लोगों का आपका मौसम बना था अच्छा सा, आपका 123 नंबर का मैथ का क्वेश्चन है। चलिएगा आगे चलिएगा, जो मैथ का सर ने बता दिया होगा बाईस अनुपात बीस, ठीक है, ये तो हो चुका है। आगे चलेगा 124, आपके सामने पांच से क्वेश्चन आया, मतलब डाइस से आपके सामने क्वेश्चन है। क्या पूछा है, क्या हलवा क्वेश्चन पूछा है, देखो पांच के विपरीत फलक, जो भी कॉमन है वो टिका दो यहाँ पर यार। देखो दोनों में देखेगा कॉमन आपके सामने कौन है, दो। आप क्लॉकवाइज चलो, दो के बाद में चले कौन आया, चार, फिर चले कौन आया, एक, इधर चलो छह, चार का विपरीत फलक छह, एक का आपके पास कौन आएगा, तीन। अब भैया बचा कौन है, दो, इसका मतलब दो का कितना होगा, पांच। पूछा किसका है, पांच का, कहाँ है ऑप्शन दो, ऑप्शन दो ए ऑप्शन में, तो राइट आंसर कौन आएगा? ए ऑप्शन आएगा। चलेगा। इसके बाद में ये लो ट्रायंगल 125। अरे मैं कहता था इन टॉपिक को पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, सबसे क्वेश्चन आएंगे, अच्छे क्वेश्चन बनेंगे। देखिएगा सरल बहुत है रीजनिंग। ये चलो यहां से दिखता नहीं है, ये रहो इधर देखो, मैं एक बार आपके सामने कंडीशन बनाई देता हूं, देखेगा ये वाला आपके सामने था, ठीक है, दिख नहीं रहा है। अब देखो यहां से ये वाली कंडीशन आपके सामने बन रही है। डायरेक्ट ही मैंने क्या कहा, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, बाबा की जय जयकार नहीं करनी है यहां पर, चार दूनी आठ। अभी कितने ट्रायंगल निकल के लाए हैं, आठ निकल गए। इसके बाद में कौन सी सरल रेखा को अटैच में किया भैया, यहां से लेकर यहां तक का मौसम बनाया है, तो पहला त्रिभुज और कौन सा त्रिभुज है, दूसरा त्रिभुज। आठ में ऐड कर दो दो। आप कहोगे सर हम तो एक प्लस दो कर लेते, क्यों कर लेते, काउंट हो चुका है वो पहला। अब देखेगा कौन सी सरल रेखा को अटैच में किया है, इस सरल रेखा को एक और दो, एक प्लस दो नहीं करना है, यहाँ पर एक और दो लिखना क्योंकि ये पहले काउंट हो चुका है। दस और दो कितना हो गया, बारह हो गया। अब यहां पर देखिएगा आपके सामने क्या अग, अगली और भी कंडीशन जोड़ी है क्या, देखो छोटा सा मौसम और बना दिया। यहां करो आप ये एक प्लस दो इक्वल कितना आया, तीन, ऐड करो भैया तीन और ऐड करो, दस और दो बारह, बारह और तीन कितना हुआ पंद्रह। और जहां पर भी पंद्रह कोई से भी ऑप्शन में हो लपेट दो, तुरंत मौसम बना दो पंद्रह का। चलेगा। अगला क्वेश्चन आपका 126 का मैथ का क्वेश्चन है, 127 कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन आया था, 127, 127 नंबर का निकालो भाई साहब, मौसम बनाओ 127 में, थोड़ा सा उधर मौसम बनाओ, दिखेगा नहीं, और खेचो, जितना खेचो उतना खेचो, बस काम हो गया अपना। यहां देखो क्या पूछा है, चार सात नौ का फ्रूट is sweet दे रखा है, वाह यार। 448 का क्या दे रखा है, वेरी स्वीट वॉइस, वाह यार। 637 का ईट फ्रूट डेली, क्या पूछा है भैया, इज, इज कहां है, मैंने क्या कहा जहां पर है कॉमन लगा दीजिएगा, तो इज कहां है मेरे दोस्तों, ये लो यहां पर क्वेश्चन मार्क लगा दो। अब इसमें देखो फ्रूट, क्या दूसरे वाक्य में फ्रूट आ रहा है, नहीं। तीसरे वाक्य में कौन है फ्रूट, फ्रूट से फ्रूट उड़ा दो, दोनों में कॉमन देखो अंक में कौन है, सात से सात उड़ा दो ना यार, उड़ा दिया। इसके बाद के अंदर आपके सामने बचा क्या है, यहाँ पर इधर वाला क्या बचा, स्वीट है, स्वीट से स्वीट देखो दूसरे वाक्य में कॉमन उड़ा दो ना यार। यहाँ पर अंक देखो कौन है, चार से चार कैंसिल कर दो ना भैया, आपके सामने इज है, बचा कौन है मेरे लाडलो, नो बचा है, तो राइट आंसर कौन है, नो। ये मेरा भाई तो सात करके आया, इसका तो गलत हो गया, कैसे करके आया रे भाई सात, चलेगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या दे रखा है भैया, लास्ट क्वेश्चन है अपना 128, क्योंकि फिक्स है रीजनिंग के 10 क्वेश्चन आ रहे हैं।
चलेगा। ओ हो हो, उमंग ने उमा को कहा, भैया पेन का तो इशारा करो, सीधा ही मौसम बना रहे हो। उमा को कहा, यहां पर देखो उमंग ने उमा को कहा, ये लो उमंग है, ये कौन है भैया? उमा है। उमा को कहा, क्या कहा? तुम मेरी माता, ये लो उमंग की कौन हो गई? माता। माता के पुत्र, माता के पुत्र मतलब इसका क्या लग गया भैया? बेटा लग गया। बेटे की कौन है भैया? ये उमा पत्नी है। अब इधर से पूछे तो कौन है भाई भाई साहब? पुत्र वधु आई है। और इधर से पूछे तो कौन आया भैया? ससुर आया है। अब देखते हैं कहां से पूछा, से किसके साथ जुड़ा है, उमा से क्या संबंध है, किसका? उमंग का। ये लो ससुरा, बोलते हैं ना ससुरा, काम ने काम का नहीं है ससुरा, ठीक है। राइट आंसर कौन आया भैया? ये वो ही ससुरा आया है। कल वाले में तो आया था साला, सुबह वाले में आया था पोती, और यहां पर आया ससुरा, ठीक है। चलेगा। ये आपके रीजनिंग के क्वेश्चन थे। और फटाफट से बताइए आप लोगों का पेपर कैसा हुआ। अभी हमारे सर आ रहे हैं, जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए। जल्दी से मैं बातचीत कर लेता हूं एक दो सेकंड, इतनी देर के अंदर हमारे सर आ रहे हैं, बुला के लाओ सर को, बताइए फटाफट बताइए, क्या पूरा ही मौसम बनाएंगे हमारे। ये लो देवी और देवताओं के राजा हमारे चारण सर। अच्छा हिस्ट्री, अब देखो भाई साहब कौन सी हिस्ट्री के अंदर क्या हुआ, कैसा हुआ, किसकी पत्नी को कौन थे, क्या थे राजा महाराजा। लो सर जी।
हाँ जी, अपने कल्चर के तो क्वेश्चन देख लिए थे। कल्चर और हिस्ट्री के टोटल तीस क्वेश्चन आज के पेपर में पूछे गए हैं। बाईस क्वेश्चन कल्चर के पूछे गए, आठ क्वेश्चन राजस्थान के और भारतीय इतिहास के पूछे गए हैं टोटल, ठीक है। तो कल्चर वाले अपने पढ़ ही लिए थे पहले, राजस्थान और भारतीय इतिहास से रिलेटेड जो आठ नौ क्वेश्चन पूछे गए उनको और देख लेते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है आपके राजस्थान की सभ्यताओं से रिलेटेड। अच्छा क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा कथन कालीबंगा सभ्यता के विषय में सही नहीं है? चार स्टेटमेंट दिए हुए, तीन सही है और एक गलत है। कालीबंगा से ऊंट की हड्डियों के साक्ष्य प्राप्त हुए, कालीबंगा से प्रथम अंकित किए गए भूकंप के प्रमाण मिले, ये प्राक हड़प्पा अग्निवेदिकाओं के साक्ष्य यहां से प्राप्त हुए, और कालीबंगा की खोज का श्रेय एक इतालवी इंडोलॉजिस्ट लुइजी पियो टेसिटोरी ने की थी। चार बातें यहाँ पे हैं, ठीक है। तो नाम से पता चल रहा है। देखिए कालीबंगा का लोगों का मुख्य पशु ऊंट था, तो यहाँ से ऊंट की हड्डियों के अवशेष प्राप्त हुए, बिल्कुल करेक्ट बात है। कालीबंगा से भूकंप के साक्ष्य मिले और कई विद्वान इसको एक तरह से कालीबंगा सभ्यता के नष्ट होने का कारण भी ये मानते ही है, भूकंप, ठीक है। यहाँ से अग्निवेदिकाएं भी मिली है प्राक हड़प्पाकालीन, तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है। कालीबंगा के बारे में हालांकि जानकारी सबसे पहले इटालवी नागरिक एलपी टेसिटोरी ने दी थी, पर कालीबंगा की खोज का श्रेय आपको ध्यान रखना है अमलानंद घोष को दिया जाता है। तो ये ए बी और सी तो सही है, असत्य पूछा गया तो डी असत्य होगा इसमें, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके हिस्ट्री से रिलेटेड है ट्वेंटी नाइन।
कल के पेपर में भी आपने एक एनालिसिस किया होगा और आज शाम का जो पेपर होगा उसमें भी विशेष ध्यान रखना। मॉडर्न हिस्ट्री के और स्पेशली प्रजामंडल और स्वतंत्रता संग्राम वाला जो मूवमेंट है, यहाँ से क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं। और स्पेशली चाहे किसान नेताओं की बात करो, चाहे स्वतंत्रता सेनानियों की बात करो, ये जोड़े पूछे गए। करौली, भरतपुर, धौलपुर और इस क्षेत्र के जो स्वतंत्रता सेनानी उनके नाम ज्यादा पूछे गए। भरतपुर राज्य के स्वतंत्रता प्रश्न है, भरतपुर राज्य के स्वतंत्रता आंदोलन में निम्न में से कौन एक नेता थे? स्वतंत्रता आंदोलन यहाँ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड पूछा गया है। तो क्रांति के समय भरतपुर में एक तरह से भरतपुर के शासक अल्पवयस्क थे और अंग्रेजों ने बाकायदा यहाँ पर एक हड़प नीति का प्रयोग किया था और उस समय एक मूवमेंट में भाग लेने वाले नेताओं में किशनलाल जोशी नाम सत्य है। ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका सही जवाब होगा भाई, डी ऑप्शन। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है इकतीस नंबर, इकतीस नंबर क्वेश्चन। ये फिर यहाँ प्रजामंडल से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है। हरिनारायण शर्मा पूछा गया कि कौन सा युग्म कार्यकर्ता संबंधित राज्यों से सुमेलित नहीं है। भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी कोटा, मीठालाल व्यास जैसलमेर, किशनलाल जोशी भरतपुर। किशनलाल जोशी तो अभी भरतपुर आए, ये तीनों पेपरों में पूछा गया वैसे, ठीक है। मीठालाल व्यास अपने जानते हैं कि जैसलमेर प्रजामंडल से रिलेटेड व्यक्ति थे, ठीक है। और पंडित हरिनारायण शर्मा अलवर से रिलेटेड है। भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी आपको ध्यान रखना है बांसवाड़ा से रिलेटेड है। कहां से रिलेटेड है? बांसवाड़ा। बांसवाड़ा प्रजामंडल आंदोलन के दौरान इनकी बड़ी भूमिका रही थी। तो असंगत पूछा गया तो बी इसमें गलत स्टेटमेंट होगा भाई, ठीक है। चलिए एक सेकंड, फिर अगला क्वेश्चन है आपके थर्टी फोर्टी फोर हिस्ट्री का अगला क्वेश्चन। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आरएस में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन मुझे जो पूरा इतिहास के पेपरों में पूछा आ, मिला है वो सबसे शानदार क्वेश्चन ये लगा। निम्न में से राजपुताना के किस क्षेत्र पर बरिक वंश ने शासन किया था? ये बहुत प्यारा क्वेश्चन आज के पेपर का है हिस्ट्री का। बरिक वंश का शासन बहुत प्राचीनतम राजवंश पूछा गया है और इसकी जानकारी हमें बयाना के एक यूप स्तंभ से जानकारी मिलती है और अपने जानकारी मिलती है कि बयाना में प्राचीन काल में बरिक वंश का शासन था। बहुत ऐतिहासिक प्राचीनतम राजवंश है, तो बयाना इसका करेक्ट आंसर होगा भाई, बयाना। बयाना जिसको प्राचीन काल में श्रीपंत कहा जाता था और उस समय यहाँ पर बरिक वंश का शासन था। यहाँ एक यूप स्तंभ मिला है और उस यूप स्तंभ से उसमें राजवंश की जानकारी मिली है। फिर अगला क्वेश्चन 49 नंबर, ये क्वेश्चन पिछले दो तीन एग्जाम में पूछा गया है भाई, ठीक है। पिछले दो तीन पेपरों में पूछा गया है, जैसे अभी वनरक्षक में भी पूछा गया था, महाराणा प्रताप ने चाउंड को अपनी राजधानी कितने वर्षों तक रखी, ये तो वनरक्षक में पूछा गया था। अब ये पूछा सीधा साधा क्वेश्चन है कि महाराणा प्रताप ने चाउंड को राजधानी कब बनाया, तो अपने जानते हैं कि पंद्रह सौ पिचासी में लूणा चावंडिया को पराजित करके चाउंड को अपनी राजधानी बनाते हैं और सोलह सौ पंद्रह तक मुगल मेवाड़ संधि तक चाउंड राजधानी रहती है। तो पंद्रह सौ पिचासी इसका सही जवाब होगा भाई, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 68, ये इंडियन हिस्ट्री का क्वेश्चन पूछा गया है 68।
राजस्थान इतिहास और कल्चर के टोटल 30 क्वेश्चन है, जिसमें कल्चर के 22 क्वेश्चन पूछे गए हैं भाई। कल्चर का बड़ा बोलबाला रहा है। अगला क्वेश्चन है 68, 68 नंबर, निम्न में से क्या लॉर्ड कर्जन से संबंधित है? लॉर्ड कर्जन जो भारत का वाइसराय था, पूछा गया है कि लॉर्ड कर्जन से रिलेटेड कौन सी एक घटना है? तो अपने जानते हैं कि लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन किया था, बंग भंग, जिसके विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने एक तरह से आंदोलन भी किया था। और अमार सोनार बांग्ला, रविंद्रनाथ टैगोर ने गीत लिखा जो वर्तमान में बांग्लादेश का राष्ट्रगीत है, ठीक है। तो लॉर्ड कर्जन के समय की सबसे बड़ी घटना बंगाल विभाजन है, बंग भंग जिसको अपने कहते हैं, ये लॉर्ड कर्जन ने किया था, बंगाल का विभाजन। 71, ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड है। 71, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबाने के लिए बीकानेर के किस शासक ने अंग्रेजों को सैन्य सहायता दी? और ये एकमात्र ऐसे राजा है जिन्होंने अपनी सेना राजस्थान से बाहर भेजी थी बाकायदा, ठीक है। और बीकानेर के राजा थे सरदार सिंह। बीकानेर के राजा थे कौन? सरदार सिंह। राजस्थान के ऐसे शासक थे जिन्होंने क्रांति के समय अपनी सेना राज्य से बाहर भेज करके अंग्रेजों की मदद की थी, ठीक है। तो सरदार सिंह सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 77, 77 ये आपके इंडियन हिस्ट्री का क्वेश्चन है। तीन क्वेश्चन इंडियन हिस्ट्री के पूछे गए हैं। 77, 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच जो एग्रीमेंट करवाया था, क्योंकि जो है एक तरह से दोनों के बीच में मतभेद चल रहा था और दोनों के बीच एग्रीमेंट करवाने वाला, दोनों के बीच समझौता करा, टाई अप कराने वाला कोई एक नेता था, तो वो पूछा गया गोपाल कृष्ण गोखले, एनी बेसेंट, सुरेंद्रनाथ बनर्जी या बाल गंगाधर तिलक। तो श्रीमती एनी बेसेंट, श्रीमती एनी बेसेंट ने मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच ये एग्रीमेंट करवाया था, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और है 80 नंबर, ये आपके फिर सभ्यताओं का क्वेश्चन है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। 80 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से बौद्ध धर्म से संबंधित पुरातात्विक अवशेष कहां से प्राप्त हुए? बहुत आसान सा क्वेश्चन है, आपने जानते हैं कि बैराट राजस्थान में बौद्ध धर्म का मुख्य केंद्र रहा है, ठीक है। और यहाँ से भाब्रू शिलालेख सम्राट अशोक का मिला है, तो बौद्ध धर्म का मुख्य केंद्र, यहाँ खूब सारे बौद्ध मठ भी प्राप्त हुए हैं। तो बौद्ध धर्म का मुख्य केंद्र जो है पुरातात्विक स्थल अपने राजस्थान में देखा जाए तो वो बैराट, जिसको विराटनगर कहते हैं, जयपुर में है, बाणगंगा नदी के किनारे। तो ये डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा भाई, ठीक है। बाकी रेंड नलियासर अपने जानते हैं लोह युगीन सभ्यता स्थल है, मध्यमिका एक प्राचीनतम पुरातात्विक स्थल है जो प्राचीन काल में एक जनपद हुआ करता था जिसकी राजधानी नगरी चित्तौड़ थी, ठीक है। तो ये 8-9 क्वेश्चन राजस्थान हिस्ट्री और आपके इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड पूछे गए थे, इतना ही है। अब आपके राजस्थान की ज्योग्राफी का बड़ा बोलबाला रहा है आज के पेपर में भी, तो ज्योग्राफी वाले और इकोनॉमिक्स वाले क्वेश्चन गुरुजी लेके आ रहे हैं।
Thank you sir.
से निकाल ले। हेलो दोस्तों नमस्कार, आप सभी का पेपर बहुत अच्छा गया होगा और जो अपन ने हमने आप लोगों से जो मेहनत करवाई दोस्तों उसका परिणाम भी आपको अच्छा मिला होगा। ये बात आप स्वयं बता सकते हैं, हम बताएंगे ये अच्छा नहीं लगता है आप लोगों को। बिल्कुल जो अपने पढ़ाई हुई में कितने क्या क्वेश्चन आए हैं दोस्तों, चाहे इंडियन ज्योग्राफी की बात करें, चाहे राजस्थान ज्योग्राफी की बात करें, चाहे अर्थव्यवस्था की बात करें। बात होती है इंडियन इकोनॉमिक्स की। देखो इंडियन इकोनॉमिक्स की बात करते हैं दोस्तों, उसमें अपन लोगों ने ये जो अपना CET Graduation Level है दोस्तों वो उसमें करवाया नहीं था दोस्तों। बाकी आपको जो पढ़ाए हैं नम भूमि, अरे भी वेटलैंड दोस्तों लिखवाया है क्या? चौदह वेटलैंड तमिलनाडु में सर्वाधिक है, पिचहत्तर वर्तमान में भारत में टोटल है, ये आपको बताया होगा। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर निकालते जाना, क्वेश्चन नंबर पांच, जल उपलब्धता के आधार पे दोस्तों अच्छा क्वेश्चन है, लेवल का क्वेश्चन है। जल उपलब्धता के आधार पे यदि सर्वाधिक सबसे बड़ा नदी बेसिन चंबल है तो दूसरा बड़ा बेसिन है आपका यहाँ लोनी बेसिन होगा दोस्तों। राइट आंसर जाएगा आपका सी नंबर। आप लोगों ने यहाँ पे बिल्कुल सी नंबर राइट आंसर किया होगा दोस्तों, आपका सही होगा क्वेश्चन। चलो अगला क्वेश्चन, अगला यही है कथन, राजस्थान के दक्षिणी क्षेत्र में सागवान वन बहुतायत पाए जाते हैं, बिल्कुल डूंगरपुर बांसवाड़ा में, प्रतापगढ़ में, सीता माता अभ्यारण्य में। लेकिन सागवान अधिक सर्दी और पाला सहन कर पाता है। भाई उधर पाला पड़ता है क्या? पाला, सर्दी, ये उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों का वन है और उष्ण कटिबंधीय में समतुल्य वनस्पति, समतुल्य जलवायु पाई जाती है, समकारी प्रभाव पड़ता है वह समुद्र का। तो आपका राइट आंसर यहाँ दोस्तों ए सही है, कथन सही है लेकिन कथन आर गलत है। ऑप्शन आपका फर्स्ट सही होगा, ए सही है लेकिन आर गलत है दोस्तों, आपका सही है। हाँ जी बोलो भाई, अरे हाँ जी बिल्कुल बता दे जाइएगा, निकालते जाओ इसमें क्वेश्चन फटाफट चलो। हाँ भाई जनगणना दो हजार ग्यारह के अनुसार दोस्तों कल के एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछा था ये तो, न्यूनतम ग्रामीण लिंगानुपात वाला जिला है, बोलो भाई सबसे कम धौलपुर में दोस्तों आठ सौ इकतालीस, सबसे कम धौलपुर जिले में न्यूनतम ग्रामीण लिंगानुपात है। चलो आगे अगला क्वेश्चन। हाँ जी, निम्नलिखित में कौन सी नदी, कौन सी नदी सुमेलित नहीं है? वैत्रक, वात्रक यानी वैत्रक दोस्तों, ये वैत्रक नदी है बांसवाड़ा। डाई नदी, डाई जाना हो देखो शब्दों के शुद्धियां, डाई नदी अजमेर, काकनी जैसलमेर में बहती है, बाणगंगा जयपुर से निकलती है आपकी बाणगंगा बैराट की पहाड़ियों से। यहाँ पे राइट आंसर आपका बांसवाड़ा वाला सही होगा क्योंकि यह साबरमती की एक सहायक नदी है दोस्तों। कल भी क्वेश्चन आया था और अब मैंने बताया भी था उसकी सहायक नदियां ये ये इसकी सहायक नदियां हैं दोस्तों। तो आपका राइट आंसर जाएगा यहाँ एक नंबर ऑप्शन सही होगा। हाँ जी दस नंबर।
योजना आयोग को दिए गए संस्थान में किसके द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है? बताओ अभी इसमें राइट आंसर कौन सा होगा आपका, जल्दी से बताइएगा। हाँ जी, तो इसमें राइट आंसर होगा नीति आयोग। कौन सा? नीति आयोग आपका राइट आंसर होगा। देखो वेदांत थंगल, देखो दोस्तों वेदांत थंगल पक्षी अभ्यारण्य कहाँ है? तमिलनाडु में है दोस्तों। आप लोगों को मैंने एक दिया था, एक चार्ट दिया था, उसमें बिल्कुल लिखा हुआ है दोस्तों, तो आपका राइट आंसर यहाँ पे जाएगा। हाँ जी, पशु मेले बता दिए होंगे। एक खनिज वाला क्वेश्चन पूछ लिया, फ्लोराइट मांडो की पाल डूंगरपुर सही है, रॉक फास्फेट ब्रोडिया, दोस्तों ब्रोडिया तो मैंने लिखवाया ही नहीं था आपको। सिस्ता अस्ता रामपुरा आगुचा भीलवाड़ा और डोलोमाइट ये बाजला काबरा दोस्तों अजमेर में है, सही है। यहाँ पे रॉक फास्फेट, रॉक फास्फेट वाले मैंने आपको स्थान लिखवाए थे। कौन कौन से स्थान लिखाए थे? नीमच माता लिखवाया था, रॉक फास्फेट का झामर कोटरा लिखवाया था, माटुन लिखवाया था, बिरमानिया जैसलमेर वाला लिखाया था, फतेहगढ़ वाला लिखवाया था। इनमें से यदि कोई आता तो ये सही होता आपका, ये गलत है दोस्तों। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर होगा रॉक फास्फेट, बरेडिया नहीं आएगा दोस्तों। दोस्तों चलो आगे अगला क्वेश्चन। हाँ जी, पेपर लेवल बहुत अच्छा था दोस्तों, मैं आशा करता हूं आप सभी का बहुत अच्छा पेपर गया होगा। देखिएगा यहां की जब हम बात करते हैं दोस्तों तो कौन सा क्वेश्चन है? चौबीस। एचपीसीएल दोस्तों हमारे बाड़मेर की राजस्थान की पहली रिफाइनरी पंचभद्रा पचभद्रा रिफाइनरी, जिसमें एचपीसीएल का कितना परसेंट योगदान है? चौहत्तर प्रतिशत और राजस्थान का छब्बीस प्रतिशत। दोस्तों जाके देखिएगा ईंधन खनिज में आपको लिखवाया गया है। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक जयपुर सबसे ज्यादा, जोधपुर दूसरे नंबर, अलवर तीसरे नंबर, नागौर चौथे नंबर। बोलो राइट आंसर आपका जा रहा है दोस्तों जयपुर, जोधपुर, अलवर, नागौर। जयपुर, जोधपुर, अलवर, नागौर सही आंसर होगा। हाँ जी, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन योजना में दोस्तों किस किस को सम्मिलित किया गया बताइएगा। चावल, गेहूं, दालें, चावल, गेहूं और दालों को शामिल किया गया दोस्तों इसमें। कल भी क्वेश्चन आया था ये। हाँ जी चलो आगे। भारत के किस राज्य में पवन ऊर्जा सर्वाधिक क्षमता विद्यमान है दोस्तों? तमिलनाडु। आपका राइट आंसर जाएगा यहाँ तमिलनाडु, राइट आंसर होगा तमिलनाडु दोस्तों। चलो आगे, चौंतीस निकालो, चौंतीस निकालो, फटाफट निकालते जाओ।
बोलो भी राज्य में खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड जोधपुर में प्लाजा। दोस्तों खादी प्लाजा भी सर ने बता दिया था, जोधपुर आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे। चलो आगे। सैंतीस, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्न पर कथनों पर विचार कीजिए। सार्वजनिक ऋण, सार्वजनिक राजस्व, खुले बाजार की क्रियाएं, बैंक दर। उपरोक्त में कौन सा मौद्रिक नीति के घटक हैं? बोलो भी सार्वजनिक ऋण नहीं है, सार्वजनिक राजस्व नहीं है, खुले बाजार और बैंक दर। दोस्तों आपका डी ऑप्शन सही होगा यहाँ पे, डी आंसर आप सभी का राइट जाएगा। भारत में कॉफी उत्पादक राज्य कर्नाटका पहला नंबर, केरला दूसरा नंबर, तमिलनाडु तीसरा नंबर, आंध्रा चौथा नंबर। दोस्तों बिल्कुल कल क्वेश्चन भी आया था। हाँ जी, चेरी ब्लासम में किसके लिए? कॉफी उत्पादक, कॉफी की फसल के लिए लाभदायक है। राजस्थान में सोया उत्पादन दोस्तों, सोया हमारे हाड़ौती, कोटा संभाग, दक्षिण पूर्वी राजस्थान, ऑप्शन दे रखा है यहाँ हाड़ौती पठार, बिल्कुल आपका सही आंसर जाएगा यहाँ पे। चलो आगे। पश्चिमी घाट पर जो पश्चिमी ढलानों पे वन पाए जाते हैं वो सदाबहार वन होते हैं दोस्तों, उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन, बिल्कुल आपका राइट आंसर जाएगा यहाँ पे। चलो आगे। राजस्थान में मक्के की खेती के लिए प्रमुख जिले हैं दोस्तों, मक्का होती है हमारे राजस्थान में दक्षिणी भाग में, तो मक्के के लिए उत्पादक हैं। बोलो भी चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, बूंदी दोस्तों राइट आंसर। मलाजखंड मध्य प्रदेश का एक स्थान क्षेत्र है जो तांबे के लिए फेमस है दोस्तों, यहाँ पे आपका राइट आंसर रहेगा तांबा। सलाल परियोजना लिखवाया है दोस्तों आपको नदियों में, इंडियन ज्योग्राफी में देखिएगा आप, सिंधु नदी अपवाह तंत्र में चिनाब यदि पड़ी है कि उधमपुर जिले में एक योजना चल रही है और उसका नाम है चिनाब नदी, यहाँ पे आपका राइट आंसर जाएगा चिनाब। बिसलपुर बांध का कंप्लीट निर्माण हो चुका था दोस्तों 1999 में, आपका राइट आंसर यहाँ पे होगा 1999 राइट आंसर होगा। भारत में कुल पिचहत्तर रामसर साइट है दोस्तों, तो उन पिचहत्तर में सबसे ज्यादा रामसर साइट कहाँ है? तो ये तमिलनाडु में है। तमिलनाडु में कितने हैं दोस्तों? चौदह है, ध्यान दीजिएगा। कौन सा इकसठ नंबर है क्या? हाँ जी बोलो भी, इसमें भारत में राजकोषीय नीति किसके द्वारा तैयार की जाती है? वित्त मंत्रालय दोस्तों, वित्त मंत्रालय द्वारा यह तैयार की जाती है।
राजस्थान में 2021-22 में राजस्थान में उद्योग क्षेत्र का स्थिर कीमतों पर सकल राज्य मूल्यवर्धन क्षेत्रीय योगदान कितना है? 26.34% दोस्तों आपको लिखवाया गया है, बिल्कुल आपको ये लिखवाया गया है दोस्तों, 26.34% होगा। जनगणना 2011 के अनुसार भारत के किस राज्य में सर्वाधिक लिंगानुपात है दोस्तों? केरल, सर्वाधिक केरल में है दोस्तों। फिर दूसरे नंबर पे आ जाता है पुदुचेरी। ओकलवुड फॉसिल्स पार्क जहां 18 करोड़ वर्ष प्राचीन जीवाश्म के अवशेष मिलते हैं दोस्तों, वह हमारे राजस्थान के कहाँ है दोस्तों? जैसलमेर में है दोस्तों। राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर है दोस्तों। यहाँ पे आपका राइट आंसर जैसलमेर होगा। छियासठ। देखो मानव गरीबी सूचकांक एचपीआई वंचन को समग्र, समग्र सूचकांक के रूप में मापता है। ज्ञान, बुनियादी जरूरतें और जीवन स्तर। यहाँ पे आपका राइट आंसर फर्स्ट जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही होगा। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण में डूंगरपुर बांसवाड़ा शामिल होते हैं। बोलो ए डब्ल्यू दोस्तों, ए डब्ल्यू डूंगरपुर बांसवाड़ा को प्रदर्शित करता है, चिन्हित करता है। अगस्त 2022 की स्थिति के अनुसार देश में अभी जस्ट पीछे आया है दोस्तों। यहाँ हमारे भारत में टोटल पिचहत्तर है दोस्तों, राइट आंसर आपका पिचहत्तर होगा। रातानाडा हवाई अड्डा बोलो अपनी सेवाएं उपलब्ध करवाता है जोधपुर को दोस्तों, यहाँ पे राइट आंसर आपका। और परवन वहर्द लिखवाया था दोस्तों, आरएस प्री में भी ये क्वेश्चन पूछा था और अब भी यहाँ क्वेश्चन आपका राइट आंसर होगा। झालावाड़, बारा, कोटा, इन तीन जिलों को छह सौ सैंतीस गांवों को ये पेयजल उपलब्ध करवाता है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा कोयला क्षेत्र सही सुमेलित है? मध्य प्रदेश रामगढ़, झारखंड सरगुजा, पश्चिम बंगाल बैतूल और ओडिशा। दोस्तों बैतूल कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है क्या बैतूल? सरगुजा कहाँ है? छत्तीसगढ़ में है। रामगढ़ कहाँ है? झारखंड में है। बैतूल कहाँ है? गलत है दोस्तों, राइट आंसर आपका ओडिशा संबलपुर राइट आंसर होगा दोस्तों। थोड़ा सा यदि आपने दिमाग लगाया है तो आपका राइट आंसर गया है ये। हाँ जी, निम्नलिखित में क्या भारतीय अर्थव्यवस्था की कृषि और संबंध सेवाओं में सम्मिलित नहीं है? खाद्य प्रसंस्करण शामिल नहीं है दोस्तों, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। गिरल, गिरल बाड़मेर में है, बाड़मेर के कौन से गांव में? थुम्बली गांव में है दोस्तों। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर होगा थुम्बली गांव। ये थुम्बली गांव जो बाड़मेर है, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा दोस्तों, थुम्बली गांव में राइट करेक्ट आंसर आपका।
कर्नल टॉड के अनुसार दोस्तों जाके देखिएगा आप अरावली में, अरावली के दक्षिणी में, उत्तरी अरावली में जाके देखिएगा, लिखवाया है काली खोए की पहाड़ियां जयपुर से आगरा तक जो फैली उन्हीं पहाड़ियों को कर्नल टॉड ने मीणाओं का आदिम स्थान माना है दोस्तों। राजस्थान में ऑयल रिफाइनरी, थोड़ी देर पहले ही बात हुई है, बाड़मेर पंचभद्रा, यहाँ पे आपका राइट आंसर पचभद्रा होगा दोस्तों। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 को, 12 जुलाई 1982 को। कत्था, कत्था तैयार किया जाता है दोस्तों, खेर कथोड़ी जनजाति, तभी तो इनका नाम क्या पड़ा कत्था। एंटी सॉल्स मर्दा पाई जाती है दोस्तों पश्चिमी राजस्थान में, एंटी सॉल्स मर्दा पश्चिमी राजस्थान में। ये ज्योग्राफी के दोस्तों 40 प्लस क्वेश्चन थे और ये बिल्कुल आप लोगों के सही गए होंगे। थोड़ा सा एक इकोनॉमिक्स में आपके समस्या आई होगी, बाकी ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी वाले पार्ट में तो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा फायदा मिला होगा दोस्तों। हाँ जी, तो जुड़े रहिएगा, कंप्यूटर को लेके आ रहे हैं पवन सर, बिल्कुल जुड़े रहिएगा दोस्तों, अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिएगा। हाँ जी।
नमस्कार दोस्तों, ये कंप्यूटर के जो क्वेश्चंस हैं, देखिए अपने यहाँ पर तो 101 नंबर पर है ये। ये देखिए क्या कह रहा है, which of the following statement is false. आपको इनमें से गलत स्टेटमेंट का चयन करना है कि गलत स्टेटमेंट इनमें से कौन सा है। तो देखिए पहला तो क्या कह रहा है, track ball and joystick are pointing devices like mouse. ये पॉइंटिंग डिवाइसेस है क्या? बिल्कुल ये भी पॉइंटिंग डिवाइसेस है। पॉइंटिंग डिवाइसेस ट्रैक बॉल भी होता है, जॉयस्टिक भी होता है और माउस भी होता है। तीनों ही क्या है, पॉइंटिंग डिवाइस है। इसका मतलब ये तो क्या कौन सी बात हो गई, ट्रू है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, digitizer is an output device. यहाँ पर आउटपुट डिवाइस दे रखा है, बल्कि ये कौन सी होती है, ये इनपुट डिवाइस होती है। यहाँ पर तो ये गलत हो गया, लेकिन और भी देखो, you may find pre printed MICR character on bank cheque. बिल्कुल ये बात भी क्या है, सही है कि ये बैंक जो चेक होते हैं उस पर पहले से ही क्या होते हैं, वो नंबर से लिखे हुए होते हैं, बिल्कुल हो सकता है। OCR stand for optical character recognition, इसका पूरा ये भी है और इसकी जगह रीडर भी आ सकता था, दोनों ही इसके सही नाम है। तो यहाँ वाली बात भी सही है, ये भी सही है। तो गलत पूछिए तो गलत इसमें कौन सी हो जाएगी, बी।
नेक्स्ट देखिए 102 नंबर का क्वेश्चन अपने पास मेरे वाले इसमें दे रखा है। ये क्या दिया हुआ है, second generation computer were developed during. देखिए ऐसे जब क्वेश्चंस आ जाते हैं तो उनका क्या है, अप्रोक्सीमेट में आंसर आता है, क्योंकि राजस्थान बोर्ड की बुक में आपको कुछ और मिलेगा, मार्केट की बुक में कुछ और मिलेगा, इंटरनेट पे कुछ और मिलेगा, लेकिन इसका साफ साफ आंसर आप दे सकते थे, क्योंकि यहाँ पर देखते हैं कि उन्नीस सौ लगभग लगभग 1942 से 1954 या तिरपन तक फर्स्ट जनरेशन मानी जाती है। ठीक है, कौन सी?
छियासठ को वापस एक ही सेकंड, छियासठ का करो।
हेलो, एक और क्वेश्चन है
हाँ भी उसमें थोड़ा ऑप्शन लगाने में छियासठ नंबर क्वेश्चन निकाल लेना एक बार। हाँ भी छियासठ में वो ऑप्शन है ना ऊपर नीचे वाले, वो थोड़ा ए बी बी आएगा, उसमें मैंने एक पे टिक कर दिया। हाँ जी छियासठ नंबर, छियासठ नंबर और नीचे, और नीचे। हाँ भाई देखो यहाँ पे है ना, ये अपना मानव गरीबी सूचकांक में समग्र शामिल होता है, किसके माध्यम से मापा जाता है? ये देखो इसको ये राइट करना आप है ना, दीर्घायु, ज्ञान, जीवन स्तर। दोस्तों ये सही होगा इसका बी ऑप्शन आपका राइट आंसर यहाँ पे बी होगा, इसको आप थोड़ा सुधार कर लेना। हाँ जी एक ही जगह बी बी लगेगा दोस्तों यहाँ पे। लो सर, thank you sir.
यहाँ पर देखिए, अपन सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स पढ़ रहे थे, तो सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स का कार्यकाल यहाँ पर दिया हुआ है। तो सेकंड जनरेशन का कंप्यूटर का कार्यकाल जो है आपके अप्रोक्सीमेट जो आता है वो आपके आंसर दिया हुआ है, और वैसे तो खैर वो आंसर कोई डिलीट होने वाला नहीं है, बिल्कुल उसमें साफ साफ जो है आप उसका आंसर निकाल सकते हो। यहाँ पर है अपना 102 नंबर का ये वाला क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर इसको सॉल्व कर रहे थे, ये सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर कब डेवलप किए गए थे, तो मैं आपको बता रहा था कि उन्नीस सौ लगभग लगभग 1942 से उन्नीस सौ चौवन पचपन तक का जो कार्यकाल माना जाता है वो कौन सी पीढ़ी का माना जाता है, फर्स्ट जनरेशन का माना जाता है। ये कोई एकदम फिक्स नहीं होता, लेकिन गवर्नमेंट की बुक में अलग होता है, सब जगह आपको अलग अलग मिलेगा। अब यहाँ पर देखेंगे उन्नीस सौ चौवन से लेकर आपको क्या मिलेगा, उन्नीस सौ चौवन या पचपन से लेके उन्नीस सौ चौसठ या पैंसठ तक का आपको सेकेंड जनरेशन का कार्यकाल देखने को मिलेगा। ये है गवर्नमेंट के आंकड़े जो से गवर्नमेंट की बुक्स में जो लिखे रहते हैं वो। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, देखो पैंसठ से सत्तर है, पैंसठ से सत्तर है तो ये तो मैच बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। ये सत्तर से नब्बे, ये तो आपके बिल्कुल फोर्थ पीढ़ी में चला गया, ये भी आपके नहीं हो सकता है। यहाँ पे देखिए ये तो हो सकता है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ क्या दे रखा है 1970, क्योंकि ये जो है उन्नीस सौ चौसठ के बाद में आपके कौन सी पीढ़ी स्टार्ट हो गई थी, थर्ड पीढ़ी, तो ये भी अपने नहीं होगा। यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ पैंसठ, बिल्कुल सटीक आपके इसके आंसर यही जा रहा है कि भाई उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ पैंसठ, क्योंकि कहीं में पैंसठ या चौसठ लिखा हुआ रहता है और यहाँ पर आप देखेंगे पचपन छप्पन तक दिया रहता है, तो ये उनसठ से लिया है। इन सब में अपन देखेंगे तो इसका सबसे सटीक आंसर कौन सा आ रहा है, उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ पैंसठ। तो जहां तक है आपके बोर्ड को भी यही आंसर मानना पड़ेगा, क्योंकि इसमें ये बहुत बड़ी चली गई, ये तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। ये इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि इसमें सत्तर वाला काम इसमें ले लिया है, ठीक है, सत्तर और यहाँ पे पैंसठ, ये दोनों देखेंगे सबसे नजदीक जो है आपके पास में ये है। ये देखो उन्नीस सौ उनसठ आ रहा है, उनचास आ रहा है, तो ये तो फर्स्ट पीढ़ी का कार्यकाल था, तो ये यहाँ पर गलत हो गया। यहाँ पे सबसे सटीक आंसर अपना कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल भाई। सेफ स्कोर क्या रहेगा, देखो सेफ स्कोर पेपर का स्टैंडर्ड तो अपने ठीक ठाक ही है। देखो एक सौ तीन नंबर क्या कह रहा है ये आपसे, page fault occurs. Page fault कब अकर होता है, तो सबसे पहले तो पेज फॉल्ट क्या होता है, जब कोई भी प्रोसेस हो रहा होता है, तो प्रोसेस हो रहा है तो किसी भी पेज की या किसी भी डेटा की जब जरूरत पड़ती है, अगर वो डेटा जब उनको मिल जाता है तब तो फॉल्ट नहीं होता, लेकिन वो पेज या वो डेटा उसको नहीं मिलता है तो वो उस टाइम पे पेज फॉल्ट अकर हो जाता है। मतलब कि ये एक एरर को शो करता है। क्या होती है ये एरर होती है। अब ये कब अकर होता है, जब कोई भी डेटा प्रोसेस हो रहा होता है, और प्रोसेस कौन करता है, सीपीयू या प्रोसेसर उसको प्रोसेस करता है। तो जब कोई भी डेटा प्रोसेस हो रहा है तो वो डेटा किसमें होना चाहिए, रैम में होना चाहिए। लेकिन जब जरूरत पड़ रही है उसको और वो डेटा अगर आपके रैम में नहीं है, रैम का मतलब ये कौन सी है आपकी मेन मेमोरी है, यहाँ पर मेन मेमोरी में अगर वो डेटा नहीं मिलता है, वो पेज आपको नहीं मिलता है, तो वो फिर एरर मैसेज क्या आता है, पेज फॉल्ट का एक एरर मैसेज आपके सामने आ जाता है। मतलब ये कौन सी हो गई आपकी मेन मेमोरी। तो मेन मेमोरी में आपके वो डेटा अगर वो पेज नहीं मिलता है तो उस वाली कंडीशन में पेज फॉल्ट की एरर आती है। तो यहाँ पे देखिए डेडलॉक, ये तो बिल्कुल डेटाबेस से संबंधित है, इसमें तो कुछ भी नहीं होता है, ये तो किससे संबंधित है, डेटाबेस में होता है। बफरिंग, ठीक है, बफरिंग जैसे आप देखते हो चलते हो तो कभी रुक जाता है, कभी आ जाता है, कभी रुक जाता है, उस वाली सिचुएशन में आता है। The page is present in memory, अगर मेमोरी में प्रेजेंट ही है तब तो ये फॉल्ट होएगा ही नहीं। कब होएगा, the page is not present. अगर आपके कौन सी मेमोरी में, अगर मेमोरी में प्रेजेंट नहीं है तो आपकी ये स्थिति आएगी। इसलिए इसमें ये पूछा कब अकर होगा, जब वो आपका डेटा इसे मेमोरी में प्रेजेंट नहीं होगा। एक सौ बत्तीस सही है, बहुत अच्छा है भैया आपके एक सौ बत्तीस तो बहुत अच्छा स्कोर है यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके क्या कर रहा है, consider the following statement in context of MS Word 2019 key for moving around the document. कि आपके इसमें से की के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है कि उसको की को दबाएंगे तो वो की क्या कौन सी क्रिया करेगी। तो एक एक चीज देखते हैं। यहाँ पर देखिए पहले दे रखा है प्रेसिंग एंड, एंड की एक, ये भी एक की होती है, takes you the end of the document. देखिए ऐसा होता क्या है, मान लीजिए मेरे पास में एक डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है और इस डॉक्यूमेंट में मैंने कोई भी चीजें लिख रखा है इस तरीके से, और मान लीजिए मेरा कर्सर अब यहाँ पर है, इसको अपन समझते हैं, मेरा कर्सर अब कहाँ है, यहाँ पर है, ये मेरा क्या है, कर्सर है। अब देखिए ये कर्सर है, तो अगर मैं एंड की दबा दूंगा तो ये क्या करेगा, इस लाइन के एंड में आ जाएगा। ये कहाँ आ जाएगा, एंड ऑफ the line होता है, लाइन के अंत में आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा। अगर इसके नीचे और भी कुछ है तो ये लाइन के एंड में आएगा। और ये क्या कर रहा है, एंड दबाने से आप कहाँ पे पहुंच जाएंगे, end of the document, document के एंड में पहुंच जाएंगे। बिल्कुल बात ये क्या है, गलत है। डॉक्यूमेंट के एंड में पहुंचने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, कंट्रोल प्लस एंड दबाना पड़ता है, इससे आप अपने पेज के एंड में पहुंचते हो। तो ये बात तो क्या हो गई, गलत है, फॉल्स है। दूसरी देखिए, pressing page down takes you down one screen, बिल्कुल ये है सही बात है। अगर मेरे पास में एक पेज ये है और एक पेज मैंने ये लिख रखा है और एक पेज और भी है, तीन पेज है, जैसे मैं करूंगा तो मेरे ये पेज स्क्रीन पे ऊपर आ जाएगा। इसका मतलब ये बात दूसरी क्या है आपकी सही है। दूसरे में यही होगा, पेज डाउन से एक पेज जो है डाउन हो जाता है। Pressing control plus home takes you to the top of the document, बिल्कुल ये बात सही है, कंट्रोल प्लस होम कर रखा है। अगर मैं यहाँ पर हूं और मैंने कंट्रोल, थोड़ा सा बिजली फॉल्ट आ गया तो आप बने रहिएगा, अभी इसका सॉल्यूशन होगा। बिजली एक बार चली गई थी, वैसे तो इन्वर्टर लगा हुआ था।
ये आप तो कभी पाइप है यार, धक्का दे रहा हूँ मतलब।
पेपर डाला
बिल्कुल दोस्तों अभी आ रहे हैं, बिल्कुल आंसर जल्दी जल्दी बताएंगे आप लोगों को जो भी रह रहे। एक बार फॉल्ट आ गया था।
कितना है?
सही
एक सौ एक। इसके बाद तीसरा सौ रुपये चलेगा है सर?
पता नहीं, ये हो गया, ठीक हो गया, हाँ
इंग्लिश पढ़ाएंगे क्या? इंग्लिश नहीं है? एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
हो गया, हो गया, जनरेशन का भी हो गया। ये चल रहा था 104, तो ये चल रहा था अपने 104 नंबर का, तो एंड का तो बिल्कुल क्या हो गया था, फॉल्स है। और यहाँ पर ये वाली बात ट्रू हो गई थी, और ये कंट्रोल प्लस होम करते हैं तो अपन बिल्कुल पेज के शुरू में आ जाते हैं। ये बात भी क्या है अपनी ट्रू है। तो यहाँ पर अपन देखना था इसका सही आंसर कौन सा है, यहाँ तक पहुंच गए थे अपन। और इसमें पहला गलत है, पूछा क्या है इसमें, यहाँ पर दे रखा है कौन से ट्रू स्टेटमेंट दे रखे हैं कि सही कौन कौन से हैं, तो सही भाई सेकंड और थर्ड है, तो सेकंड और थर्ड ऑप्शन कहाँ है, ये रहा। तो इसमें सही आंसर कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा, दोनों ही सही। नेक्स्ट देखिए, 105 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, Which command will be used to display the format cell dialog box। देखिए फॉर्मेट सेल डायलॉग बॉक्स होता क्या है, यहाँ पर कई बार अपन देखते हैं कि एक ऐसा डायलॉग बॉक्स खुल जाता है और उसमें आपके पास में फॉन्ट भी होते हैं, साइज भी लिखा हुआ रहता है, ठीक है, उसमें कलर्स का भी चयन कर सकते हैं, पेज साइज का भी, ये सारी चीजें आपके इसमें मिलती हैं। और ये जो डायलॉग बॉक्स खुलता है, इसी डायलॉग बॉक्स को क्या बोला जाता है, ये जो डायलॉग बॉक्स है इसी को बोलते हैं क्या आपके फॉर्मेट सेल डायलॉग बॉक्स, जिसमें फॉर्मेटिंग से संबंधित सारी सूचनाएं होती हैं। अब ये कह रहा है ये कौन से से खुलेगा, ये आप कंट्रोल प्लस वन अगर दबा देंगे तो कंट्रोल प्लस वन दबाते ये फॉर्मेट सेल डायलॉग बॉक्स आपके खुल जाएगा, जिसमें आप फॉर्मेटिंग से संबंधित सारे कामों को कर सकते हो, साइज, कलर, फॉन्ट साइज, ये सारी चीजें ले सकते हो। इसलिए इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, कंट्रोल प्लस वन। ठीक है, ये थे अपने आज के क्वेश्चन इसके, और अभी और जो आपके बचे हुए हैं वो सारे क्वेश्चंस भी होने वाले हैं।
अगले सर कौन से आएंगे? अगले सर, अगले सर।
देखिएगा हिंदी और इंग्लिश वाले जो सर है वो आज है नहीं, तो उन्होंने जो आंसर भेजे हैं मुझे, उन आंसर के आधार पर मैं आपको इनके आंसर बता देता हूं कि हिंदी और इंग्लिश वाले जो प्रश्न हैं उनके सही आंसर क्या होंगे, क्योंकि दोनों ही सर एब्सेंट हैं। तो देखिएगा सबसे पहले है 131 और ये हिंदी का प्रश्न है। इस प्रश्न के माध्यम से पूछा कि आपको सुमिलित करना है कि जो मूल स्वर है, दीर्घ स्वर है, अल्प प्राण व्यंजन है, अघोष व्यंजन है, इनको आपको सुमिलित करना है कि क्या-क्या इनके अंदर यानी किस प्रकार ये बने हुए हैं। तो देखिएगा सही सुमिलित जो किया है वो किया है ए का एक, बी का दो, सी का तीन और डी का चार, यानी इसका जो सही आंसर होगा वो आपके बी होगा। क्या होगा? बी, यानी एक का एक, दो का दो, ख, सी का ग और घ का यानी घ। इसके बाद है अगला आपका प्रश्न संख्या 32, और प्रश्न संख्या 32 में अल्प विराम चिन्ह के प्रयोग के संबंध में कौन सा कथन असंगत है। देखिएगा अल्प विराम चिन्ह के प्रयोग में संबंध कौन सा असंगत है? देखिएगा, भावातिरेक में शब्दों पर बल देने के लिए, उपवाक्यों को अलग करने के लिए, अभिवंदन, समापन, पता, दिनांक आदि में सम्मान सूचक अभिवंदन के बाद और किसी तथ्य को स्पष्ट करने का संकेत करने के लिए। असंगत कथन पूछा है तो इसका असंगत कथन होगा आपका ए, यानी भावातिरेक में शब्दों पर बल देने के लिए। अगला प्रश्न 133, किस विकल्प में उचित विलोम युग्म का प्रयोग किया गया है? उचित विलोम पूछा है यहां पर, तो कर्कश का होगा मधुर। कौन सा होगा? कर्कश का मधुर होगा, यानी सही इसका विकल्प होगा आपके सी। अगला है, सार्वनामिक विश्लेषण का प्रयोग किस विकल्प में हुआ है? तो सार्वनामिक जो विशेषण का प्रयोग हुआ है वो किताब के कुछ पृष्ठ शेष है, इसमें नहीं हुआ। 60 लोग समारोह में आ रखे हैं, इसमें भी नहीं है। थोड़ा घी लेकर आइए, इसमें भी नहीं है। और आपके वह घर अभी बना है, इसमें हुआ है, वह घर अभी बना हुआ है, तो इसमें आपको ध्यान रखना है, इसमें आपके सार्वनामिक विशेषण का क्या हुआ है, प्रयोग हुआ है। अगला है आपके प्रश्न संख्या 135 और इसमें है किस विकल्प के सभी शब्द अर्जुन के पर्यायवाची है। अब देखिए सभी पूछे यहां पर, तो सभी में तो देखिए धनंजय अर्जुन का होता है, पार्थ अर्जुन का होता है, और कौन्तेय क्योंकि कुंती का पुत्र था तो इसलिए इसे कौन्तेय भी कहते हैं। तो तीनों शब्दों में अर्जुन के सभी सही पर्यायवाची है। हालांकि होने को तो और में हुआ, जैसे भगवान श्री कृष्ण के माधव केशव पीताम्बर, ये तो भगवान श्री कृष्ण के हैं, तो सही इसका विकल्प होगा वो आपका बी होगा, यानी धनंजय, पार्थ और कौन्तेय। अगला है किस विकल्प के शब्द दो से अधिक उपसर्गों से निर्मित है। अब दो से अधिक उपसर्गों की अगर हम बात करें तो प्रतिवाद में तो दो उपसर्ग है नहीं, प्राचार्य भी नहीं है, अध्यापक, और ये हाँ ये है दुरध्यवसाय और समुद्राहरण, ये दोनों के अंदर यानी दो उपसर्गों से अधिक का प्रयोग हुआ है, तो इसलिए सही विकल्प इसका क्या होगा, डी होगा। अशुद्ध वाक्य का आपको चयन करना है कि निम्न में से कौन सा अशुद्ध वाक्य है। अगर अशुद्ध वाक्य की बात करें तो देश शहीदों का सदा आभारी रहेगा, शुद्ध वाक्य, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कृष्ण ने कंस का वध किया, यह भी सही है, शुद्ध वाक्य है। यह कार्य कैसे संभव है, यह भी शुद्ध वाक्य है। थोड़े समय बाद छात्र वापस लौट आए, ये आपका अशुद्ध वाक्य है, तो आपको ध्यान थोड़ा यहां पर नहीं आता, थोड़ा शब्द यहां पर नहीं आता, तो सही विकल्प इसका क्या होगा, सी होगा, यह अशुद्ध है। अगला है समास विग्रह की दृष्टि से असंगत विकल्प चुनिए। असंगत विकल्प कौन सा है, जैसे देखिए जीवन भर, पूरे जीवन, सही है ये तो। देशाटन, देश में अटन, ये भी सही है।
लाजवाब जवाब के साथ, ये क्या होता है? लाजवाब तो गलत है, ये असंगत, समास विग्रह इसका सही नहीं है, तो बी इसका सही आंसर होगा। अगला है निम्न में से कौन सा वाक्य में सजातीय क्रिया का प्रयोग हो गया है? सजातीय क्रिया की बात करें तो देखिए सूखे पत्ते हवा में उड़ रहे हैं, तो इसमें सजातीय क्रिया का प्रयोग नहीं हुआ। मातृभूमि के लिए मरना श्रेष्ठ है, इसमें भी सजातीय क्रिया नहीं है। टहलना स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, इसमें भी सजातीय क्रिया नहीं है। पुलिस ने चोर को बड़ी मार मारी, इसमें सजातीय क्रिया है, यानी यहां पर तो सही विकल्प आपका डी होगा। संधि की दृष्टि से असंगत विकल्प का चयन कीजिए। अधय प्लस पतन, तो पहला ही सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अधय पतन ये बिल्कुल असंगत विकल्प है, तो इसका आंसर ए होगा। तो ये आपके हिंदी के 10 प्रश्न हुए। इसके बाद अंग्रेजी की अगर बात करें तो यहां पर दिया गया कि read the passage carefully and answer the following question, यानी आपको पैसेज को पढ़ना है और पैसेज को पढ़ने के बाद उसके जो आंसर है वो आपको केयरफुली देने हैं। अब पैसेज तो काफी टाइम लगेगा पढ़ने में, मैं आपको सीधे आंसर बता देता हूं कि which of the following word in the passage means very disable. तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो डी होगा, ये आपको ध्यान रखना है। एनीवेल इसका सही आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। फिर है the word with the meaning opposite the shamefully in the passage is, तो इसका जो सही आंसर हुआ है वो हुआ है आपके सी, सी इसका सही आंसर होगा। फिर है इसका प्रश्न संख्या 143, which of the following is a page related to to the chocolate, chocolate नहीं है, तो ये आपको ध्यान रखना है कोकोलेट। और इसका जो सही आंसर होगा वो बताया है अर्थ लॉफ, क्या है अर्थ लॉफ, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद है fill in the blank space with the correct phrasal verb from the given option, यानी आपको फ्रेजल वर्ब का यहाँ पर प्रयोग करना है, सही कौन सी है, तो ये आपके है कार्ड ऑफ, कार्ड ऑफ कहां पर है भाई, ये रहा, ए इसका सही विकल्प होगा। अगला है match the sentence in the column A और कॉलम बी को आपको यहाँ पर मैच करना है। तो मैच के लिए जो है इसके अंदर पहला ही विकल्प सही है, यानी ए का 3, बी का 4, सी का ए और डी का 2, ये आपको ध्यान रखना है। अगला है प्रश्न संख्या 146, और प्रश्न संख्या 146 का जो सही विकल्प है वो है आपके डी विकल्प, इसका बिल्कुल सही होगा, ये आपको ध्यान रखना है। अगला है चूज द मोस्ट ऑप्शन को आपको यहां पर सेलेक्ट करना है। तो ऑप्शन में आपके जो सही है वो ये है कि ये आपका जो बी वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है, बी नहीं ए है, ए वाला ऑप्शन इसका सही है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद प्रश्न संख्या 48, और 48 के अंदर है क्या है भाई, choose the correct English translation of the given sentence. हाँ, तो इसमें गिवन सेंटेंस आपको पूछा गया है कि मैं अपने कमरे में प्रवेश करने से पहले अपने जूते और मोजे उतार देता हूं। तो इसका सही आंसर बताया है कि I take off my shoes and socks before entering my room. तो सी इसका सही आंसर है, ये आपको ध्यान रखना है। उनचास में, और उनचास में आपको यहाँ पर जो अटैक ऑल आउट, ये आपका सही आंसर होगा, यानी सी इसका सही आंसर होगा। और 150 में दी फ्यू, ये इसका सही आंसर होगा। तो इस प्रकार ये अंग्रेजी के 10 क्वेश्चन है, दोनों ही सर एब्सेंट थे हिंदी और इंग्लिश वाले, तो उन्होंने जो आंसर भेजे हैं उनके अकॉर्डिंग मैंने आपको ये आंसर लगवाए हैं। बाकी मैं तो पॉलिटिकल का टीचर हूं, आप सभी जानते हो। तो इस तरह ये आपका पूरा आज का ये पेपर सॉल्यूशन हुआ। शाम वाली जो पारी भी होगी सेम डिटो इसी पैटर्न पर आपका पेपर आने वाला है, क्योंकि पिछले दोनों जो पारियों में पेपर आए हैं और इस पारी को अगर माने तो तीनों ही पारियों में जो पेपर का लेवल रखा है वो सेम रखा है, एक जैसा रखा है, ये आपको ध्यान रखना है। तो आप सभी के लिए अगली पारी के लिए जो विद्यार्थी एग्जाम देने जा रहे हैं सभी के लिए इस परिवार की ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आपका दिन मंगलमय हो, आपका पेपर अच्छा जाए, बेस्ट ऑफ लक। शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।